गुड मॉर्निंग बच्चों, this is Santosh, Santosh Srivastava and I am with the next session of editorial, the Hindu editorial reading. Okay, जैसा कि आप देख रहे होंगे ये नाइनटीन्थ ऑफ मई 2020 आज है और पर डे ये सेशन आपको सुबह 9 बजे एट शार्प 9 ए एम आपको ये मिलता है और ये सेशन मेरा नाइनटीन्थ है। ठीक है, शुरुआत करते हैं, बिगनिंग करते हैं और देखते हैं हमारा कोट यानी हमारा इंस्पिरेशनल कोट आज का क्या है। ये है आपके सामने बच्चों। इसमें आपको बताया गया है कि आवर ग्रेटेस्ट वीकनेस, हमारी जो सबसे बड़ी कमजोरी होती है, क्या होती है हमारी? हमारी जो सबसे बड़ी कमजोरी होती है लाइज इन गिविंग अप। वो किस चीज में होती है कि हम जब कोई कार्य हाथ में लेते हैं तो गिविंग अप, हम जब कहीं असफलता का, हल्की मुल्क, हल्की फुल्की कहीं कठिनाइयों का सामना करते हैं तो गिव अप कर देते हैं, मीन्स बीच में ही उस कार्य को छोड़ देते हैं। और our greatest weakness lies in, और हमारी सबसे बड़ी कमजोरी इसी में क्या है, निहित है। किसमें? कि हम कोई कार्य हाथ में लेते हैं और फिर जब जैसे ही कुछ डिफिकल्टीज, कुछ प्रॉब्लम्स, कुछ क्राइसिस का सामना करना पड़ता है तो हम गिव अप कर देते हैं, मीन्स कार्य को बीच में छोड़ देते हैं, हार मान लेते हैं। सच में पूछे तो the most certain way to succeed, यानी सबसे निश्चित तरीका अगर कोई है सफल होने का तो इज ऑलवेज टू ट्राई। वो ये है कि आप हमेशा कोशिश करें जस्ट वन मोर टाइम, एक और बार, एक और बार। And this is according to Thomas Alva Edison, one of the most successful inventors in this और ऑफ दिस वर्ल्ड, है ना। आ, मुझे पता है आप सारे बच्चे जानते हैं, फिर भी मैं सिर्फ एक इंस्पिरेशन के लिए बता रहा हूं कि आपको याद होगा जब उसके टीचर्स, एडिसन जब अपने बाल्यावस्था में था, मीन्स चाइल्डहुड में था, तो उसके टीचर्स उससे बहुत परेशान हो जाया करते थे। और एक दिन उन्होंने एक लेटर दिया और एडिसन से कहा कि जाकर के अपनी माँ को दे देना। और जब वो लेटर उसकी माँ को उस बच्चे ने दिया अपनी माँ को, तो उसकी माँ से, अपनी माँ से उसने पूछा कि इसमें क्या लिखा है। तो उन्होंने बताया कि इसमें लिखा है कि आपका बच्चा, आपका बच्चा इतना इंटेलिजेंट, इतना ब्रिलियंट है कि हमारे स्कूल में ऐसा कोई स्टाफ नहीं है जो इसे बेहतर तरीके से पढ़ा सके, इसलिए आप ही इसकी देखभाल करें, आप ही इसे पढ़ाएं।
जब माँ ने कहा कि आपका बच्चा इतना इंटेलिजेंट, इतना ब्रिलियंट है, तो उस बच्चे को अपने ऊपर क्या आया, एक सेल्फ कॉन्फिडेंस की फीलिंग आई। और आज हम जानते हैं वो बच्चा विश्व के सबसे महानतम ग्रेटेस्ट साइंटिस्ट में से एक है, है ना। पता है जब उसकी माँ की डेथ हो गई और फिर वो बच्चा जो उस समय का था, जब बड़ा हो चुका था वो, तो एक दिन उसे घर में वो लेटर मिला जो लेटर उसके टीचर्स ने बचपन में उसके लिए लिखा हुआ था, और उसमें लिखा था कि आपका बच्चा निहायत ही बदतमीज है, हम इसे नहीं पढ़ाना चाहते हैं, ये शैतान है, बदमाशियां करता है, पढ़ने में मन नहीं लगाता है, तमाम तरीके के इधर उधर के प्रश्न करता है, उल जुलूल टाइप के। और तब एडिसन को पता चला कि उसकी मां ने उससे झूठ क्यों बोला था। यू कैन अंडरस्टैंड बच्चों, ये बिलीफ एक ऐसी चीज है ना, सेल्फ कॉन्फिडेंस एक ऐसी चीज है जो एक राई को पर्वत के समान बना सकता है। मीन्स आप सब कुछ कर सकते हैं जिस दिन आपने अपने ऊपर विश्वास कर लिया कि you are the best person of this world, आप इस संसार के सबसे अच्छे इंसान हो। बस अपने में क्या करो, आप विश्वास करो कि यू कैन, यू विल, ठीक है। तो हम भी विश्वास करते हुए आगे बढ़ते हैं और ये नेक्स्ट सेशन आपके सामने मेरा है जो सबसे अच्छे सेगमेंट्स में से एक कह सकते हैं, रिपीटेड वर्ड्स, यानी वो वर्ड्स जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और इस EDITORIAL में इतने सारे वर्ड्स, मैं 20 वर्ड्स पर डे डालता हूं, ठीक है, यानी 20 वर्ड्स वो हैं जो इस EDITORIAL में भी क्या किए गए, रिपीट किए गए। तो आप जल्दी से देख लें वो कौन-कौन से वर्ड्स हैं। एक्सटेंडेड याद है आपको, rise, tally, death toll, concern, contrary, utilised, isolating, समझते होंगे आइसोलेशन से है, community, transmission, findings, surveillance, acute, respiratory, asymptomatic, inevitable, specific, complacent, wide spread and precious. ये वो वर्ड्स हैं जो मैं जब से इस सेशन चला रहा हूं ये वर्ड्स आप पढ़ते आए हैं। तो क्या ये सारी वर्ड्स याद है बच्चों? पूंजी वही बनेगी बच्चों जो आप अपनी मेहनत से प्राप्त करेंगे। अगर आप ये सोचेंगे केवल EDITORIAL पढ़ते जाएं आप और ऐसे बीतता जाएगा तो नथिंग विल बी अचीव्ड, कुछ भी हासिल नहीं होगा आपको। आपको करना क्या होगा, हर अगला दिन आपके पिछले दिन से क्या होना चाहिए, बेहतर होना चाहिए। अर्थात ये वर्ड्स आपके शब्दकोश में, आपके वोकैब में क्या होना चाहिए, शामिल होना चाहिए ना। तो एक्सटेंडेड याद है आपको, किससे बना होगा, समझ सकते हैं बच्चों आप किससे बना होगा।
एक्सटेंड से, एक्सटेंड मीन्स बढ़ा देना, उसी से एक्सटेंडेड पास्ट, सिंपल पास्ट कह सकते हैं और पास्ट पार्टिसिपल ADJECTIVE के रूप में भी कह सकते हैं, मीन्स बढ़ाया हुआ, एक्सटेंडेड। राइज क्या होता है? किसी चीज में बढ़ोतरी, जब किसी चीज में उछाल आती, बढ़ोतरी आती, तो क्या वो एक राइज आती है, यानी कहीं ना कहीं आप ये वर्ड यूज कर सकते हैं मिलता जुलता, स्पाइक है ना, बढ़ोतरी, हल्की बढ़ोतरी। टैली क्या होता है? टैली के कई अर्थ हो सकते हैं। एक अर्थ जो यहां मैं आपको दे रहा हूं, मैच, किसी चीज से मेल खाना, यानी उस चीज से मेल खाना, ये टैली होता है। एक और चीज होता है टैली मीन्स तो किसी चीज का ये करना, हिसाब लगाना होता है ना, नहीं लोग कहते हैं जरा टैली करो तो, अर्थात जरा हिसाब लगाओ तो, अर्थात क्या करना एक तरह से ये करना बच्चों, गणना करना है ना। आप देख सकते हैं, दिख रहा होगा आपको, गणना करना अर्थात किसी चीज को काउंट करना, इस सेंस में भी टैली का हम प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और ये नेक्स्ट वर्ड आपके सामने डेथ टॉल। डेथ टॉल बच्चों आप समझते होंगे डेथ टॉल क्या हो सकता है। डेथ टॉल मीन्स मरने वालों की संख्या, किसी पर्टिकुलर कॉज की वजह से, किसी पर्टिकुलर कॉज, किसी विशेष कारण की वजह से जो मरने वालों की संख्या होती है उसे हम क्या कहते हैं? डेथ टॉल, मरने वालों की संख्या। कंसर्न क्या है यहां पे? कंसर्न मीन्स आप इस सेंस में यूज कर सकते हैं वरी, वरी मीन्स चिंता, ये यहां पे है आपका। कॉन्ट्ररी मीन्स समझते होंगे, कॉन्ट्ररी मीन्स विपरीत। जब आप किसी चीज के अगेंस्ट जाते हैं तो आप क्या जा रहे हैं, आप कॉन्ट्ररी, उसके विपरीत जा रहे हैं, उसके अगेंस्ट जा रहे हैं आप। यूटिलाइज क्या होता है? एक तरह से यूटिलाइज का मतलब यूज करना, अर्थात उपयोग करना होता है। आइसोलेटिंग समझते होंगे आप, इससे ये वर्क कर लेंगे तो आप कर लेंगे। आइसोलेट करना या ये सेपरेट है बच्चों, सेपरेट करना, अलग कर लेना, या ये वर्ड अगर आपको याद हो एलियनेट कर लेना मीन्स अलग कर लेना, तो आइसोलेटिंग उसी का जीरंड या पार्टिसिपल बना सकते हैं आप। कम्युनिटी क्या होती है? एक समुदाय, जो विशेष वर्ग होता है वो क्या होता है? कम्युनिटी होता है। ट्रांसमिशन क्या होता है? हस्तांतरण, यानी if something is going from this hand to that hand, यानी इस हाथ से उस हाथ जा रहा है तो ट्रांसमिट कर रहा है, तो उसका ट्रांसमिशन हो रहा है, हस्तांतरण हो रहा है।
फाइंडिंग्स को ध्यान से देखें आप, पहले वर्ड क्या रहा होगा, फाइंड, फिर इसमें क्या बनाया गया, फाइंडिंग, जेरंड, और इसका प्लूरल बना दिया गया फाइंडिंग्स। तो फाइंड मीन्स क्या होता है, प्राप्त करना। तो फाइंडिंग प्राप्ति, अर्थात जो आपको मिल रहा है, अर्थात किसी कार्य के परिणाम स्वरूप जो आपको हासिल हो रहा है वो क्या है आपका, फाइंडिंग है बच्चों, ठीक है। जैसे आप कोई रिसर्च कर रहे हैं, ठीक है, आप कोई रिसर्च कर रहे हैं, उस रिसर्च में आपको एक कंक्लूजन निकल रहा, एक निष्कर्ष निकल रहा है, एक परिणाम निकल रहा है, तो उस रिसर्च में क्या मिल रही है आपको, एक फाइंडिंग मिल रही है, उसी का प्लूरल फाइंडिंग्स हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है सर्वेलांस। सर्वेलांस क्या होता है बच्चों, अगर आप ध्यान से देखेंगे ना तो आपको एक वर्ड मिलेगा सर्वेल। सर्वे में होता है निगरानी करना, इसी से बना सर्वेलेंट, निगरानी करने वाला, यानी आप अगर शुद्ध भाषा में कहें ना तो ये शख्स चौकस, जो बिल्कुल सजग हो, चौकस हो, वो सर्वेलेंट है। और इसी में ये टी हटा देंगे तो फिर आपका बन जाएगा सीई NOUN हो जाएगा, ठीक है। ये जो आपने सर्वे लिखा था ना, ये क्या थी आपकी, VERB थी। जब आपने इसमें ए एन टी ई जोड़ा, एल ए एन टी, तो अब क्या हो गया ये आपका, चलिए मैं फिर से लिख दे रहा हूं बच्चों, सर्वेलेंट। अभी क्या हो गया आपका, ADJECTIVE. और जैसे आपने इसमें सी ई जोड़ा, एक मिनट बस, ये देखिए, अब जैसे ही आपने ये जोड़ा सर्विलांस, अब क्या हो गया आपका, ये NOUN हो गया, ठीक है। किसी भी शब्द के अंत में बच्चों ए एन सी ई या ई एन सी ई आए, तुरंत कह दें वो शब्द क्या है, एक NOUN है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वर्ड आपका, तो सर्विलांस याद हो गया। सर्विलांस मीन्स क्या हो जाएगा हिंदी में, चौकसी या निगरानी, ये हो जाएगा। जब आप किसी को वॉच करते हैं, बहुत ध्यान से उस पर निगरानी करते हैं, तो आप उसे सर्विलांस पे रखते हैं। अक्सर आप जानते हैं बहुत सारी जो पुलिस विभाग है वो बहुत सारे अपराधियों, क्रिमिनल्स के जो नंबर्स होता है वो सर्विलांस पे रखता है, निगरानी पे रखता है, कब वो किससे बात कर रहे हैं, ठीक है। अक्यूट आपका ADJECTIVE है, अक्यूट मैंने पढ़ाया था आपको। अक्यूट मीन्स शार्प, तीव्र के सेंस में, या अगर बहुत कठोर है, बहुत तेज है, तो इस सेंस में आप यूज कर सकते हैं। Severe, S E V E R E, severe means भी कठोर या सख्त होता है। रेस्पिरेटरी आपको याद है, याद है रेस्पिरेटरी? देखिए बच्चों, ये वर्ड मैंने पढ़ाया था आपको, रिस्पायर। रिस्पायर मीन्स क्या होता है, सांस लेना। इसी रिस्पायर से क्या बना, रेस्पिरेटरी, सांस लेने से संबंधित जो चीज होता है वो रेस्पिरेटरी होता है, आपकी श्वसन क्रिया से संबंधित, और इसी से बना आपका रेस्पिरेशन। ये रेस्पायर क्या है आपका? VERB है, आप कार्य कर रहे हैं ना, सांस ले रहे हैं। रेस्पिरेटरी क्या है आपका? ADJECTIVE है, किसे संबंधित है। और रेस्पिरेशन जैसे ही आपने ए टी आई ओ एन या आई ओ एन देखा, टी आई ओ एन देखा, आंख मूंद के कह दें बच्चों ये क्या है आपका? NOUN है, ठीक है। तो रेस्पिरेटरी श्वसन क्रिया से संबंधित। असिम्प्टोमैटिक, मैंने पढ़ाया था आपको कि अ बराबर यानी अ मीन्स क्या होता है? अ मीन्स एक भी होता है, ए मीन्स बिना भी होता है, ए मीन्स पर भी होता है, और ए मीन्स प्रति भी होता है, ठीक है। ये वर्ड्स हैं। ए मीन्स एक तो आप बचपन से जानते हैं, बट ये सब बहुत कम आप जानते हैं ज्यादातर बच्चे कि ए मीन्स बिना होता है, जैसे यहां पे है। यहां ए का मतलब क्या है पता है? ए मीन्स विदाउट, अभी मैं आऊंगा इस पे। ए मीन्स पर भी होता है। आप याद करें जब आप कोई सेंटेंस लिखते हैं, कहीं देखते हैं ऐसे लिखता है 80 किलोमीटर्स एन आवर। एन का मतलब क्या है बच्चों? प्रति। या अगर एन से आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो चलिए मैं लिख दे रहा हूं रुपीज 80 अ किलो। इस ए का मतलब क्या है? प्रति, प्रति किलो। और ए मीन्स पर भी होता है, जैसे आप कहते हैं the hut is a fire. A fire means क्या? ऑन फायर, दिस इज. तो ए मीन्स पर, यानी जो झोपड़ी है वो आग पर है, उसमें आग लगी हुई है। तो वैसे ही यहां जो ए है ना, इस ए का मतलब क्या है? विदाउट। और सिम्प्टोमैटिक, देखिए ध्यान से, सिम्पटम है ना ये। और ए टी आई सी, किसी शब्द के अंत में आई सी लगा होता है, तुरंत कह दें वो क्या है, एक ADJECTIVE है। तो यानी अ मीन्स बिना और सिम्पटम मीन्स लक्षण, यानी बिना लक्षण के जो लोग होते हैं वो क्या है आपके, असिम्प्टोमैटिक होते हैं, ठीक है। इनएविटेबल कई बार पढ़ चुके आप, जो चीज बच्चों सर्टेन हो, मीन्स निश्चित हो, श्योर हो, वो क्या है, इनएविटेबल है। ये वर्ड्स तैयार करते जाए बच्चों, अगर आप कंपटीशन लेवल पे बेहतर बनना चाहते हैं तो Word-power तो आपको अच्छा ही बनाना होगा। तो जैसे जैसे इनएविटेबल देखा तो आप पढ़ें, आप क्या कर सकते हैं, आप तुरंत आपके मन में अनअवॉइडेबल आ जाए, तुरंत आपके मन में ये वर्ड्स आप यो रोज यूज कर रहे हैं बच्चों। इनएस्केपेबल, मेरी राइटिंग बहुत ध्यान नहीं दीजिएगा बच्चों, इनएस्केपेबल हो जाए। या फिर अगर ये वर्ड याद हो आपको, इनडिस्पेंसिबल हो जाए। सबके मीन्स अनिवार्य, अर्थात जो हर हाल में होना है वो इनएविटेबल होता है। जैसे डेथ इज इनएविटेबल, यानी मौत क्या है, निश्चित है बच्चों, ठीक है। स्पेसिफिक, स्पेसिफिक समझते होंगे क्या होता है, स्पेसिफाई से बना है। स्पेसिफाई मीन्स क्या होता है, किसी चीज को विशेष बनाना, उस पर कहते हैं ना विशेष बना देना, वो स्पेसिफाई होता है। उसी से ADJECTIVE बना दिया गया स्पेसिफिक, मीन्स विशेष या खास, या अगर इस वर्ड में आप यूज करना चाहते हैं तो स्पेशल हो जाएगा, हो जाएगा ना। कंप्लासेंट क्या होता है, कंप्लासेंट कंप्लाई से बना है। कंप्लासेंट मीन्स ये भी होता है, और आपके काम आएगा। मैंने बहुत पहले शाहरुख खान जी से ही सुना था कि मैं कभी भी कंप्लासेंट नहीं हो सकता हूं। कंप्लासेंट कौन होता है बच्चों? जैसे मान लीजिए आप कोई जॉब पा रहे हैं, आपने पच्चीस हजार रुपए की जॉब पा ली और आपने कहा अब तो मैं एकदम मस्त हूं, खुश हूं, अब मुझे कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, तो आप क्या हो गए पता है? आप कंप्लासेंट हो गए। मीन्स क्या हो गए आप? आत्मसंतुष्ट हो गए। अर्थात कहीं न कहीं आप बच्चों ये हो गए, सेल्फ कॉन्सीटेड हो गए या सेल्फ सेटिस्फाइड हो गए, आप आत्मसंतुष्ट हो गए। अर्थात आपको लगता है आप कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। कभी भी कंप्लासेंट ना हो बच्चों, ठीक है। ये दिल मांगे मोर, यानी हमेशा और बेहतर करने की आशा करें, विश्वास रखें आप। तो कंप्लासेंट आत्मसंतुष्ट, वाइड स्प्रेड, जो चीज बहुत दूर दूर तक फैला हुआ हो वो वाइड स्प्रेड है, मीन्स फैला हुआ, बहुत अधिक फैला हुआ। और प्रीसियस समझते होंगे बच्चों, जो चीज वैल्यूएबल हो या इनवैल्यूएबल हो या एक्सपेंसिव हो, वो क्या है? प्रीसियस है, मीन्स कीमती है, बहुमूल्य है, मूल्यवान है बच्चों, ठीक है। ये सारी आपके क्या हैं? रिपीटेड वर्ड्स हैं जो ऑलरेडी आपने पढ़ा है, मैंने और रिपीट करा दिया आपको, तो आपको और बेहतर हो जाना चाहिए। लेकिन मेरी बात हमेशा याद रखिएगा बच्चों, if you are desiring to get success in your life, अगर आपको जिंदगी में सफल होना है, अगर आप ऐसा प्राप्त करने की इच्छा रख रहे हैं, तो you have to work hard, you must work hard. आपको परिश्रम करना ही होगा। There is no shortcut, shortcut, कोई भी शॉर्टकट नहीं है बच्चों सफल होने का। You will have to take a long way, आपको लंबे समय तक चलना होगा, स्पेशली आपको परजवर करना होगा, सतत प्रयास करना होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सेशन की तरफ अपने चलते हैं और देखते हैं कि क्या है हमारे पास, क्या चीजें ऐसी हैं जैसी हम सोचते हैं या वो कुछ अलग हैं, ठीक है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और ये सामने मैं आपके आ गया, ये आ गया, ठीक है। हमारा नेक्स्ट सेक्शन है आपका ये वोकैब का सेक्शन।
जिसमें आप पहला वर्ड देख रहे होंगे सरपास। इंपॉर्टेंट वर्ड है कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। टू बीकम बेटर, जब आप किसी से बेहतर बनते जाते हैं, ग्रेटर बनते जाते हैं, स्ट्रांगर बनते जाते हैं किसी का अपेक्षा, तो आप उसे क्या कर रहे हैं बच्चों? सरपास कर रहे हैं। आप उसे एक्सीड कर रहे हैं, उसे ओवर स्टेप कर रहे हैं, उसे एक्लिप्स कर दे रहे हैं, अर्थात उससे आगे निकल जा रहे हैं, उसे ढक ले रहे हैं आप। आप एक्सेल कर जा रहे हैं, उससे बेहतर हो रहे हैं, आउट क्लास कर रहे हैं, उसे क्लास में पीछे छोड़ दे रहे हैं, आउट डू कर रहे हैं, उसे कार्य में पीछे छोड़ दे रहे हैं, आउट मैच कर रहे हैं, उसे मैचिंग है ही नहीं आपके, आप उससे बेहतर हैं, आउट शाइन कर दे रहे हैं, आपकी चमक उससे बेहतर है, ट्रांसेंड कर दे रहे हैं, उसे पीछे छोड़ दे रहे हैं। दिस इज सरपास, किसी से बेहतर हो जाना, अच्छा हो जाना। एग्जाम्पल देख लीजिएगा, ही सरपास्ड हिज राइवल्स, वो अपने राइवल से बेहतर हो गया। नेक्स्ट वर्ड है आपका सिमल्टेनियसली। सिमल्टेनियसली क्या होते हैं? जब आप एक साथ कुछ घटनाएं होती हैं तो they are happening simultaneously. Okay, simultaneously क्या है? एल वाई जुड़ा है ना, तो फिर ये एडवर्ब हो गया। यानी अगर आप ये एल वाई जोड़ देंगे, हटा देंगे, सिमल्टेनियस क्या हो जाएगा? ओ यू एस आपका क्या हो जाएगा? ADJECTIVE. और ADJECTIVE में आपने एल वाई जोड़ा है तो क्या बन गया? ये एडवर्ब बन गया। ठीक है, तो यहां मैंने दिया भी बच्चों, देखें सिमल्टेनियस ADJECTIVE के रूप में है। Existing or occurring at the same time, जो चीज एक ही साथ साथ घटित हो रही हो वो सिमल्टेनियसली घटित हो रही है। एग्जैक्टली कोइंसिडेंट, बिल्कुल एक साथ, इत्तेफाक से वो दोनों एक साथ हो जा रही घटनाएं, तो वो सिमल्टेनियसली हो रही हैं। ठीक है, एक साथ घटना, दीज इंसिडेंट्स ऑकर्ड सिमल्टेनियसली, ये घटनाएं एक साथ घटें। ठीक है, तो सरपास किसी से आगे होना, बेहतर हो जाना, उसे आउटडू कर देना, आउट क्लास कर देना, और सिमल्टेनियसली मीन्स एक साथ, अर्थात जो घटनाएं एक साथ हो रही वो सिमल्टेनियसली हो रही हैं। नेक्स्ट वर्ड अभी आपने एक तरह से पढ़ा था, याद कर लें, आइसोलेशन मीन्स अलगाव, पृथक्करण दूसरों से, आइसोलेट करना मैंने दिया है, VERB से बना है, आइसोलेट से बना है आइसोलेशन। आई ओ एन जैसे ही देखा याद आ गया, NOUN है आपका। और ए टी ई किसी शब्द के अंत में देखें तो नॉर्मली, हमेशा नहीं बट नॉर्मली वो VERB होता है। ठीक है, जैसे कई सारे VERBS आप देखते होंगे, जैसे ये देखें क्रिएट, लास्ट में ए टी ई है ना, तो क्या हो जाएगी ये VERB हो जाएगी, है ना। ज्यादातर शब्दों में अगर ए टी ई होता है तो वो आपकी VERB होती है, कहीं कहीं ADJECTIVE भी हो जाता है। तो आइसोलेशन क्या होता है? द एक्शन ऑफ आइसोलेटिंग, अर्थात अपने को अलग करने, कर लेने का जो कार्य है वो आइसोलेशन है। तो आप अलोननेस में जा रहे हैं, अलगाव में जा रहे हैं, इंसुलेशन में जा रहे हैं, अलग हो जा रहे हैं, प्राइवेसी में जा रहे हैं, अर्थात निजता अपना रहे हैं, सेक्लूजन में जा रहे हैं, अलग हो जा रहे हैं, सेग्रीगेशन में जा रहे हैं, अलग हो जा रहे हैं, सेपरेटनेस आपके अंदर आ रही, अलगाव की भावना आ रही है, सिक्वेस्ट्रेशन की भावना आ रही, अलगाव की भावना आ रही। सारी वर्ड्स तैयार करिएगा कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अर्थात आइसोलेशन मीन्स अलगाव या पृथक्करण। Forced isolation made the infected people lonely, अर्थात जबरदस्ती के आइसोलेशन ने लोगों को क्या बना दिया, बिल्कुल अकेला बना दिया। तो आइसोलेशन मीन्स अलगाव, पृथक्करण। नेक्स्ट वर्ड है टेस्टिमनी। जब भी आपको किसी चीज का साक्ष्य या प्रमाण देना होता है, स्पेशली वो भी किसी लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वो क्या होता है आपका टेस्टिमनी होता है। Means first hand authentication of a fact. जब आप किसी फैक्ट, किसी तथ्य को प्रमाणित करते हैं, वो भी पहली बार फर्स्ट हैंड, तो वो क्या है आपका टेस्टिमनी होता है। यह एक एविडेंस है, मीन्स एक प्रमाण है, एक साक्ष्य है। यह एक कंफर्मेशन है, मीन्स एक स्पष्टीकरण है। यह एक कोरोबोरेशन है, मीन्स एक प्रमाण है, साक्ष्य है। यह एक डॉक्यूमेंटेशन है, मीन्स एक तरह से लिखित में आप प्रमाणित कर रहे हैं। यह एक प्रूफ है, मीन्स प्रमाण है, साक्ष्य है। यह एक टेस्टामेंट है, मीन्स साक्ष्य है, प्रमाण है। यह एक वैलिडेशन है, प्रमाण है। इस सारे वर्ड्स मैं पढ़ रहा हूं बच्चों ताकि आपके दिमाग में थोड़ा बहुत तो शब्द बैठे, ठीक है। तो टेस्टिमनी मीन्स क्या हो जाएगा, साक्ष्य या प्रमाण। There were contradictions in her testimony, यानी उसके जो साक्ष्य थे, देयर वर कंट्राडिक्शंस, उनमें क्या थे, कंट्राडिक्शंस थे। कंट्राडिक्शंस विरोधाभास। कहीं भी अगर ये लगा है ना कंट्रा, कंट्रा मीन्स ही विरोध होता है, तो इसी कंट्रा से देखिए कंट्रास्ट बना है, जानते होंगे बच्चों आप, कंट्रास्ट मीन्स विरोध करना, अलग होना, कंट्रास्ट, और इसी से कंट्राडिक्शन बना है, इसी से कंट्राडिक्ट बना है, विरोध में बोलना, ये सब कंट्रा से ही बना है। तो नेक्स्ट वर्ड आपका है सेंटिनल, शायद पढ़ा आपने, जो पहरेदार होता है, गार्ड आपका, किसी गेट वगैरह पे जो गार्ड खड़ा होता है वो सेंटिनल होता है। स्पेशली जो किले वगैरह की रखवाली किया करते थे उन्हें सेंटिनल कहा जाता था। A soldier standing guard at a point of passage, यानी जो किसी पैसेज पर, गलियारे वगैरह पर, गेट पे है ना, यहाँ पे सच एज अ गेट, किसी गेट वगैरह पे खड़ा रहता है, उस सोल्जर को हम क्या कहते हैं, सेंटिनल कहते हैं, पहरेदार। ये वह एक कस्टोडियन है, वह एक गार्ड है, वह एक कीपर है, वह एक लुकआउट है, चौकसी करने वाला है, वह एक पिकेट है, चौकसी कर रहा है, पहरेदारी कर रहा है, वह एक सेंट्री है, मीन्स संतरी आपने सुना होगा, और वह एक वार्डन है, मीन्स क्या है वो, पहरेदारी कर रहा है, देखभाल कर रहा है, वह एक पहरेदार है। तो सेंटिनल पहरेदार। और lone sentinel kept watch over the fort, यानी एक अकेला जो पहरेदार था वह उस किले की क्या करता था, रखवाली करता था, ठीक है। तो आपने क्या पढ़ा, सेंटिनल याद कर लें, पहरेदार। टेस्टिमनी जो फर्स्ट हैंड ऑथेंटिकेशन होता है किसी फैक्ट का, वो टेस्टिमनी होता है। Isolation means when you are isolating yourself from someone else, किसी और से जब आप अलग थलग कर रहे हैं तो आप किसमें जा रहे हैं, आइसोलेशन में जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड्स देख लें।
ये है आपके पास सर्वेलांश। ये वर्ड बहुत बार आपको स्पेलिंग एरर में दिया गया स्पेलिंग की वजह से। आप अगर एक चीज बना लेंगे ना, ये बस बना लें, एस यू आर वी ई के बाद वाई नहीं बच्चों आई है, तो आप आराम से इस वर्ड को बना सकते हैं सर्वेलांश को, ठीक है। सर्वेलांश क्या होता है? निगरानी या चौकसी, means close watch kept over someone और समथिंग। जब आप किसी व्यक्ति पर या किसी चीज पर क्लोज वॉच करते हैं, मींस गहराई से उसका निगरानी करते हैं, तो सर्वेलांश पे आप होते हैं, मतलब आप उसे रखते हैं एज बाय डिटेक्टिव, जैसे कोई जासूस किसी पर करता है, वह ओवरसाइट कर रहा है, निगरानी कर रहा है, सुपरविजन में रख रहा है, निगरानी में रख रहा है। द BANK, यहां जी नहीं होगा बच्चों, बी हो जाएगा। द BANK रॉबरी, वो जो BANK रॉबरी थी, BANK डकैती थी, वाज रिकॉर्डेड, वो रिकॉर्ड हो गई थी बाय सर्विलांस वीडियो कैमराज, यानी उन वीडियोस कैमराज के द्वारा जो सर्विलांस पे थे, अर्थात जो उन पर क्या कर रहे थे, निगरानी रख रहे थे। सर्विलांस निगरानी चौक से। नेक्स्ट वर्ड आपका रेस्पिरेटरी, अभी आपने पढ़ा था ना पीछे, रेस्पिरेटरी पहले पढ़ चुके हैं आप, श्वसन क्रिया से संबंधित है ना, श्वसन से संबंधित, related to respiration. His respiratory organs were functioning well, यानी उसके जो श्वसन क्रिया संबंधित अंग थे वर फंक्शनिंग वेल, वो ठीक तरीके से कार्य कर रहे थे। तो रेस्पिरेटरी श्वसन क्रिया से संबंधित। नेक्स्ट वर्ड है रिसर्जेंस। रिसर्जेंस क्या होता है बच्चों? ये होता है शुद्ध में अगर आप सोचेंगे जी उठना, कोई मरने के कगार पे हो और रिसर्ज कर जाए, क्या कर जाए बच्चों, वो रिसर्ज कर जाए तो वह रिसर्जेंट हो जाता है, यानी वो जी उठने वाला व्यक्ति हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर क्या आ गया, रिसर्जेंस आ गया, पुनरुत्थान आ गया, पुनः वो जी उठा, फिर से वो जिंदगी पा गया। दिस इज रिसर्जेंस। तो रिसर्जेंस और rising again into life activity और प्रोमिनेंस, जब आप फिर से जीवन में प्राप्त हो जाएं, किसी एक्टिविटी को फिर से शुरू कर लें या प्रोमिनेंस फिर से आपका नाम हो जाए, तो आप रिसर्ज कर गए, मीन्स आपने रिसर्जेंस प्राप्त कर लिया, अर्थात आप रीएनिमेशन में आ गए, आपका रीबर्थ हो गया, आपको जी रीजनरेशन मिल गया, आपको रिजुविनेशन प्राप्त हो गया, आपको एक रिन्यूअल प्राप्त हो गया, मीन्स पुनरुत्थान हो गया। It was a resurgence of interest, यानी यह उसकी रुचि का क्या था, रिसर्जेंस था, पुनरुत्थान था, अर्थात उसके अंदर रुचि फिर से उत्पन्न हो गई, ठीक है। तो रिसर्जेंस किसी चीज का फिर से उत्पन्न हो जाना, फिर से किसी व्यक्ति का जिंदा हो जाना, जी उठना।
ये वर्ड भी आपने पढ़ा था, कंप्लासेंट। जब आप आत्मसंतुष्ट हो जाते हैं तो मार्क्ड बाय सेल्फ सेटिस्फैक्शन हो जाते हैं, मीन्स आप खुद में ही खुश हो जाया करते हैं। आप अस्योर्ड हो गए, आप आप पॉम्पस हो गए, अर्थात गर्व से फूल गए आप, आप सेल्फ कॉन्सीटेड आ गए, मीन्स कहीं कहीं घमंड आ गया आपको अपने ऊपर, आप सेल्फ सेटिस्फाइड हो गए, अर्थात खुद से ही संतुष्ट हो गए आप, तो आप आत्मसंतुष्ट हो गए। आफ्टर हिज फर्स्ट सक्सेस, यानी अपनी पहली सफलता के बाद, ही बिकेम कंप्लासेंट, वो क्या हो गया? आत्मसंतुष्ट हो गया। ठीक है, तो आत्मसंतुष्ट, कंप्लासेंट, तो कंप्लासेंट आत्मसंतुष्ट। रिसर्जेंस, किसी व्यक्ति का पुनः जी उठना या किसी चीज का पुनः उत्पन्न हो जाना। रेस्पिरेटरी, रेस्पायर करना, श्वसन क्रिया से संबंधित। और सर्वेलांश, सर्वेल, सर्वेलेंट और सर्वेलांश मीन्स चौकसी, निगरानी। और ये लास्ट वर्ड्स देख लें, ये है पीकिंग। समझते होंगे बच्चों, ये वर्ड आप समझते होंगे, पीक होता है ना, पीक। और आप ले सकते हैं ये वर्ड अगर आपको याद हो, समिट, ये वर्ड भी आप जानते होंगे शायद, जेनिथ, ये वर्ड भी आप जानते हैं, है ना, ये सारे वर्ड्स आप जानते होंगे। आप और भी अगर वर्ड्स आप देखना चाहें, ये वर्ड भी आप जानते होंगे, होता है ये सारे वर्ड्स। और भी वर्ड्स होते हैं जिसके मीन्स हो शिखर होता है, मीन्स चोटी, उसी में आई एन जी जोड़ के उसे जीरंड या पार्टिसिपल के रूप में आप यूज कर सकते हैं। पीकिंग या मैंने जीरंड के रूप में अर्थात NOUN के रूप में दिया है। The highest level और ग्रेटेस्ट डिग्री, किसी चीज की सबसे जो उच्च अवस्था होती है वो क्या होती है, उसकी पीकिंग होती है, मीन्स क्या होती है वो, उसकी शिखर की अवस्था है। ठीक है, डेथ टॉल, डेथ टॉल अभी मैंने बोला था मरने वालों की संख्या जो किसी पर्टिकुलर काल में है ना, देखिए the number of deaths resulting यहां फ्रॉम रहेगा, फ्रॉम अ पर्टिकुलर कॉज, किसी विशेष वजह से मरने वालों की संख्या को हम क्या कहते हैं बच्चों, डेथ टॉल कहते हैं। ठीक है, this brought the death toll from cross border, यानी क्रॉस बॉर्डर, बॉर्डर के उस पार जो मरने वालों की संख्या थी क्लैशेस, यानी क्रॉस बॉर्डर क्लैशेस में, अर्थात वहां पे जो लड़ाई चल रही थी उसमें 218 या 80 कितनी हो गई वो 80 के आसपास हो गई। ठीक है, तो डेथ टॉल मरने वालों की संख्या। देखिए बच्चों, आप EDITORIAL को क्यों नहीं समझ पाते हैं, दो वजह से। पहला, वर्ड्स आपके लिए कठिन हो जाते हैं, तो ऐसे कर पढ़ते चलेंगे नहीं, वर्ड्स रिपीट होते रहते हैं तो आपको आसान होगा। दूसरा, ग्रामर का स्ट्रक्चर जो धीरे धीरे पढ़ते पढ़ते आप समझ रहे होंगे और रेगुलर पढ़ते रहिए और आपको आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वर्ड है फाइंडिंग। अभी पीछे बोला था किसी चीज का जो निष्कर्ष होता है, परिणाम होता है, वो information discovered as the result of an inquiry and investigation. जब किसी इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन में जो इंफॉर्मेशन आप प्राप्त करते हैं किसी चीज के, वो परिणाम जो होता है वो उसका फाइंडिंग है, मीन्स उसके क्या है, वो परिणाम है, प्राप्तियां हैं वो।
द रिसर्चर्स फाइंडिंग यानी शोधकर्ताओं का जो परिणाम था, प्राप्ति थी, were published in the newspaper. यहाँ फाइंडिंग्स रहेगा बच्चों, findings, findings were published in the newspaper. वो उनकी प्राप्तियाँ किसमें पब्लिश हुई थी? NEWSPEPER में प्रकाशित हुई थी। ठीक है, तो आपके ये वर्ड्स हो गए फाइंडिंग्स, किसी चीज का परिणाम, निष्कर्ष, डेथ टॉल किसी विशेष कारण से मरने वालों की संख्या, और पीकिंग, पीक से बनाए शिखर। और ये हमारे सामने है आपका आज का EDITORIAL. ध्यान रखिए बच्चों, अगर आप ये सारे वर्ड्स पढ़ेंगे तो थोड़ा सा आपको टाइम तो एक्सटेंड करना ही पड़ेगा, समझना पड़ेगा आपको इस चीज़ को। ठीक है, मैं चाहता नहीं हूँ ऐसा, मेरा भी लगातार बोलने से बच्चों दिक्कत होती है, लेकिन आप ही के लिए सब कुछ है, बस आपके सपोर्ट की आवश्यकता है कि इस चीज़ों को समझें कि अगर मैं वर्ड्स को डिस्क्राइब करूंगा तो कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा टाइम आपको थोड़ा देना, लेकिन जरूरी है बच्चों। अगर आपको EDITORIAL का फायदा लेना है तो दो चीज़ तो समझ लेना, Word-power और उसके जो स्ट्रक्चर्स होते हैं जो आगे आपके कॉमन एरर्स में, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में, फिल इन द ब्लैंक्स में, Cloze-tests में, पिकी वायरस में, Comprehension में, हर जगह आपके काम आएंगे। ठीक है, ये बच्चों है आप आज के आपके EDITORIAL की टोन जो है वो क्या हो सकता है। वो टोन जो है बच्चों वो ये है, नेगेटिव आप कह सकते हैं या पॉजिटिव प्लस नेगेटिव कह सकते हैं। सब्जेक्टिव में ही पॉजिटिव प्लस नेगेटिव। कुछ ऐसे तथ्य इसमें हैं जहां पे लेखक आपको एक पॉजिटिविटी की तरफ ले जा रहा है, लेकिन ज्यादातर ऐसे तथ्य हैं जहां पे आपको ये बताना चाह रहा है कि भारत की जो स्थिति है कहीं ना कहीं वो बैड से वर्स होती जा रही है। क्या होती जा रही है बच्चों? बैड से वर्स होती जा रही है, मीन्स खराब होती जा रही है। जो बच्चे आप में नए हों या ग्रामर बहुत न जानते हो बच्चों, वो देखें यहाँ पे एक चीज कि कितनी बढ़िया चीज है। आपको ये वर्ड ले लिया आपने बैड, इसका भी कंपेरेटिव क्या होता है? वर्स, और सुपरलेटिव क्या होता है? वर्स्ट होता है ना। और ये जो एविल है आपका, एविल, इसका भी कंपेरेटिव क्या होता है? वर्स, और इसका भी सुपरलेटिव क्या होता है? वर्स्ट। और ये जो इल है आपका ना, आई डबल एल, इसका भी कंपेरेटिव क्या होता है? वर्स, और इसका भी सुपरलेटिव क्या होता है? वर्स्ट। ठीक है, यानी बैड का, एविल का और इल, तीनों का कंपेरेटिव और सुपरलेटिव वर्स और वर्स्ट ही होता है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे ये है। आप में ज्यादातर बच्चे जानते होंगे, जैसे गुड है ना आपका, गुड का कंपेरेटिव क्या होता है? बेटर, और सुपरलेटिव क्या होता है? बेस्ट। तो आप जानते होंगे वेल का भी कंपेरेटिव क्या होता है? बेटर, और सुपरलेटिव क्या होता है? बेस्ट होता है। ठीक है, वैसे एक और मैं चीज आपको बता लूं और मैं आगे बढ़ जाऊंगा। देखिए जैसे ये मैनी है, मैनी का भी कंपेरेटिव क्या होता है? मोर, और इसका सुपरलेटिव क्या होता है? मोस्ट। और मच है ना, मच का भी कंपेरेटिव क्या होता है? मोर, और सुपरलेटिव क्या होता है? मोस्ट होता है। चीजें देखते चलें बच्चों, इससे आपको आसानी हो जाएगी।
तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या चीज़ है जो हम यहाँ पे सीख सकते हैं। तो हेडिंग आपकी है, टोन मैंने बता दिया आपको, ये सब्जेक्टिव के रूप में कहीं ना कहीं पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों थॉट्स को मिला रहे हैं, मीन्स एक तरह से कंबाइंड एफर्ट्स कह सकते हैं आप। समरी आप समझ सकते हैं बच्चों, यहाँ पे आपको ये बताया गया है कि जब चाइना में यानी चीन में जब पहला एक तरह से कंफर्मेशन हुआ था इस केस का, कोरोना वायरस का, तो तब से लेकर अब तक भारत में जो संख्या है वो वहां की जो अफेक्टेड लोग थे, जितने लोग, उनको क्रॉस कर गई है। यानी वहां अब तक अफेक्टेड लोग चौरासी हजार अड़तीस लोग थे, लेकिन भारत में अब तक करीब चौरानवे हजार के आसपास लोग अफेक्टेड या इन्फेक्टेड हो चुके हैं बच्चों। यानी ये एक नेगेटिव चीज हो रही है हमारे लिहाज से कि हमारी जो रोज एक स्टीडी इंक्रीज हो रहा है, यानी निरंतर क्या हो रही है, बढ़ोतरी हो रही है। किस दिन तीन हजार, साढ़े तीन हजार, डेढ़ हजार, दो हजार, ये पर डे का आपका टैली है, जो यानी आंकड़ा है, हिसाब है, जो रोज बढ़ते जा रहे हैं। तो लेखक कह रहा है कि कहीं न कहीं आगे एक ऐसा समय आएगा जहां पे हम शायद दूसरे देशों के, हमारे सिर्फ दस देश ऐसे इस समय हैं ऑल ओवर वर्ल्ड जो हमसे बदतर पोजीशन में हैं, यानी हम कहीं न कहीं शायद हमारी स्थिति क्या हो रही, खराब हो रही। एक और चीज कहा जा रहा है कि कम्युनिटी ट्रांसमिशन नहीं हो रहा है, लेकिन आप सोचें चौरानवे हजार, नाइन्टी फोर थाउजेंड के आसपास सत्रह अठारह मई तक हम पहुंच चुके हैं। तो अगर इतने पहुंच चुके हैं तो कै-, कैसे पहुंचे हैं? महाराष्ट्र की पोजीशन, गुजरात की पोजीशन, तमिलनाडु की पोजीशन और वहां पश्चिम बंगाल की पोजीशन, ये क्या हो-, होती है, दिल्ली की पोजीशन को भी रख सकते हैं, ये बदतर होती जा रही। कुछ ऐसे भी प्रदेश हैं जो प्रदेश ज्यादा टेस्टिंग नहीं कर रहे हैं, और जब वो टेस्टिंग नहीं करेंगे तो आप सोचें आंकड़े क्लियर नहीं होंगे, जिसकी वजह से ऐसा लग रहा है कि कर्नाटक में पॉजिटिव केसेस की संख्या क्या है, कम है, आंध्र प्रदेश में पॉजिटिव केसेस की कम संख्या क्या है, कम है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि ये जो राज्य हैं यहाँ पे ज्यादातर अभी टेस्टिंग हो ही ना रही हो जितना कि तमिलनाडु में हो रही है, जहां पे सबसे अधिक टेस्टिंग हो रही है, यानी ऑल ओवर इंडिया सबसे अधिक टेस्टिंग हो रही है, जबकि महाराष्ट्र में सबसे अधिक केसेस हैं लेकिन वहां पे सबसे अधिक टेस्टिंग नहीं हो रही, सबसे अधिक कहां हो रही है, तमिलनाडु में हो रही है। तो बच्चों यहां पे आपको समझाने की कोशिश की गई है कि राज्यों को सही आंकड़े देने चाहिए, लेकिन वो कब दे पाएंगे, जब वो अधिक से अधिक क्या करेंगे, वो टेस्टिंग करेंगे। हो सकता है अपने आप को बेहतर साबित करने के लिए आप टेस्टिंग न करें, इससे आपके आंकड़े कम होंगे, लेकिन इससे वहां की जनता को कहीं ना कहीं अधिक परेशानियों का क्या करना होगा, डिफिकल्टीज का सामना करना पड़ेगा, और आगे शायद इससे क्राइसिस, आपका संकट और अधिक क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो फिर यहां पे आपकी हेडिंग भी आपसे कह रही है पीकिंग, यानी हम क्या हैं, बिल्कुल शिखर पे, यानी बहुत ज्यादा संख्या क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है, हाइट की तरफ जा रही है। ऑन इंडियाज Corona virus tally, tally means यहाँ पे गणना, आंकड़े, यानी भारत के जो कोरोना वायरस की गणना है, जो आंकड़े हैं, उस पर ये आपका पूरा EDITORIAL लिखा गया, ठीक है। डिस्पाइट, जैसे ही आपने देखा तुरंत समझ आए, इसके बाद ऑफ नहीं लग सकता, याद होगा आपको, अब इतना तो पढ़ते पढ़ते याद ही हो जाएगा आपको। डिस्पाइट द एक्सटेंडेड लॉकडाउन, जैसे कामा आता है बच्चों ना, वैसे रुक जाइए, पहले उतने का समझ लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं आप, ठीक है। पहले इतना पढ़ लें। Despite the extended lockdown, despite के बावजूद, किसके बावजूद, द एक्सटेंडेड लॉकडाउन, यानी इस बढ़े हुए लॉकडाउन के बावजूद, समझ गए होंगे, यानी इस बढ़े हुए लॉकडाउन के बावजूद the steady rise, steady rise जो निरंतर राइज है, बढ़ोतरी है इन केसेस, किसमें, मामलों में, यानी कोरोना वायरस के जो मामले हैं उनमें जो निरंतर बढ़ोतरी होती जा रही है, वो राइज, वो बढ़ोतरी इज अ कॉज, एक कारण है फॉर वरी, क्या होने का, चिंतित होने का, समझ गए होंगे। यानी जो निरंतर केसेस की संख्या भारत में बढ़ती जा रही है, इसकी वजह से चिंता होना लाजिमी है, यानी हमें हर हाल में क्या होगी, इसकी चिंता होगी। लेकिन मैंने कहा था सबसे पहला कर्म बच्चों हम क्या करें, क्या हम इस पूरी लाइन को समझ सकते हैं, क्या सारे शब्दों को हम बता सकते हैं, कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है। इससे एक्स्ट्रा टाइम आप लगेगा बच्चों, मुझे पता है घंटे भर से ज्यादा वीडियो हो जा रही है, लेकिन आप किस लिए पढ़ रहे हैं, ताकि आप समझें, जाने धीरे धीरे। देखें ये पूरी फ्रेज है डिस्पाइट द एक्सटेंडेड लॉकडाउन, तो डिस्पाइट आप जानते होंगे क्या होता है, एक क्या होता है बच्चों, प्रीपोजिशन होता है, प्रीपोजिशन हो गया। द भी आप जानते हैं क्या होता है, एक आर्टिकल होता है, या आप इसे इस नाम से भी याद कर लें बच्चों, डिटर्मिनर होता है, ठीक है। एक्सटेंडेड, ये लॉकडाउन तो क्या है ना, बंदी है, मीन्स NOUN है, कोई भी अवस्था आपकी क्या होती है, NOUN है आपकी, लॉकडाउन NOUN हो गई एक अब्स्ट्रैक्ट NOUN के रूप में। तो फिर ये एक्सटेंडेड क्या हो जाएगा, ऐसे भी NOUN के पहले अगर है तो नॉर्मली क्या होगा, ADJECTIVE हो जाएगा वो। और वैसे पहचाने, जब किसी VERB में आप ईडी जोड़ते हैं तो नॉर्मली वो पास्ट पार्टिसिपल के रूप में एक ADJECTIVE की तरह काम करता है, तो ये क्या हो गया, ADJECTIVE. तो ये हम फ्रेज पहचान गए। डिस्पाइट प्रीपोजिशन याद कर लें, द आर्टिकल या डिटर्मिनर, एक्सटेंडेड ADJECTIVE और लॉकडाउन NOUN. इसका फायदा क्या है, इससे फायदा ये है ना बच्चों कि जब आपने जान लिया एक्सटेंडेड ADJECTIVE है तो आप ये जान जाएंगे ये एक्सटेंडेड किसके बारे में बता रहा होगा, इस NOUN के बारे में, लॉकडाउन के बारे में। अर्थात कौन सा लॉकडाउन, अब इससे समझे कौन सा लॉकडाउन, वो लॉकडाउन जो एक्सटेंडेड हो, क्या किया गया था, बढ़ाया गया था। ये फायदा समझने में होगा आपको, अगर आप इसे समझ जाएंगे ये NOUN है, ये ADJECTIVE है। फिर आगे बढ़ते हैं, चलिए देखते हैं और आगे।
कह रहे हैं डिस्पाइट हो गया आपका, द फिर से बता लेंगे, आर्टिकल या डिटर्मिनर हो जाएगा। स्टीडी राइज इन केसेस, अभी इसको छोड़ते हैं, हमें पता है यहां पे ये फ्रेज है द स्टीडी राइज, है ना, तो राइज यहां क्या हो जाएगा, NOUN हो गया, बिना NOUN के SUBJECT नॉर्मली ऐसे बनाएंगे नहीं आप, ये NOUN हो गया। अगर ये NOUN है तो स्टीडी पहचान लेंगे आप, क्या हो जाएगा, ADJECTIVE हो गया ना, ये NOUN, ये ADJECTIVE और ये आपका क्या कहेंगे यहाँ पे डिटर्मिनर हो गया या आर्टिकल। इन आप बचपन से जानते हैं यहाँ पे क्या है, जब भी इनके बाद कोई NOUN PRONOUN हो तुरंत समझ जाएं कि वो इन वहां प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन हो गया। केसेस, अगर ये प्रेपोजिशन है तो आप आराम से पहचान सकते हैं कि ये क्या हो जाएगा, फिर NOUN हो जाएगा, प्रेपोजिशन के बाद तो NOUN ही आना है। फिर है इज, जानते हैं आप बचपन से जानते हैं ये यहाँ, लेकिन जो आप जानते हैं बच्चों ना, वो आपको ऐसा लगता है कि ये यहाँ क्या है, हेल्पिंग VERB, ये गलती ना करें। अगर इज हेल्पिंग VERB होती ना तो ये किसी VERB की हेल्प कर रही होती, कर रही है क्या, यहाँ तो कोई VERB ही नहीं है आगे, इसका मतलब ये यहाँ क्या है, हेल्पिंग VERB नहीं है, मेन VERB है बच्चों, ठीक है। ए आप जानते हैं आर्टिकल या डिटर्मिनर हो जाएगा, तो अगर ये आर्टिकल या डिटर्मिनर है तो आप तुरंत समझ जाएं ये यहां पे क्या है, NOUN है, क्योंकि कोई ADJECTIVE तो है नहीं बीच में, इसका मतलब ये NOUN है। फार आप बचपन से जानते हैं यहाँ पे प्रेपोजिशन है, क्योंकि इसके आगे देखिए NOUN होगा फार वरी, क्योंकि यह प्रीपोजिशन है तो ये वरी क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका NOUN हो जाएगा। ऐसे पहचान, मैं जानता हूं 60% 70% आप इसे फॉलो कर ले रहे होंगे, समझ ले रहे होंगे। Something is better than nothing, कुछ नहीं से कुछ बेहतर है। तो धीरे धीरे ऐसे पहचानना सीखें कहां पे कौन सा शब्द और ये कब होगा। If you are regular in your class, अगर आप अपनी क्लास में रेगुलर रहेंगे तब। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो डिस्पाइट द एक्सटेंडेड लॉकडाउन, यानी इस बढ़े हुए लॉकडाउन के बावजूद द स्टीडी राइज, जो निरंतर बढ़ोतरी हो रही है इन केसेस, इन कोरोना के वायरस के मामलों में, is a cause for worry, ये हमारे लिए किसकी बात है, एक चिंता का कारण है। क्या? निरंतर द स्टीडी राइज, जो निरंतर बढ़ोतरी हो रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन 106 डेज, समझ गए होंगे बिल्कुल, यानी 106 दिनों में, यहां इन क्या हो जाएगा, प्रीपोजिशन हो जाएगा ना। 106 दिनों में, कौन से 106 दिन? Since the first laboratory confirmed novel corona virus case was reported on January 30। यहां कामा था ना, देखिए यहां तक मैं लगातार बोला, क्यों? क्योंकि इससे हम कॉन्सेप्ट बना लें। कैसे, देखो उल्टा पढ़ें।
ऑन जनवरी 30 यानी 30 जनवरी को रिपोर्टेड, जब रिपोर्ट हुई किस चीज की, corona virus case, novel corona virus case की, जो लेबोरेटरी कंफर्म था, अर्थात जिसका कंफर्मेशन कहां से हुआ, लेबोरेटरी से, प्रयोगशाला से हुआ। कब? पहली बार। तब से कितने दिन बीत गए? 106 दिन। अब बना सकते हैं ना, यानी 106 दिन हो चुके हैं since the first laboratory confirmed novel corona virus case. यानी ये जो नॉवेल कोरोना वायरस केस है, इसको लेबोरेटरी के द्वारा कंफर्म हुए कितने दिन हो गए? सबसे पहली बार कंफर्म हुए कितने दिन हो गए? 106 दिन। और ये केस रिपोर्ट किया गया था ऑन जनवरी 30, कब? 30 जनवरी को। यानी 30 जनवरी को जब पहली बार रिपोर्ट किया गया कि लेबोरेटरी में कंफर्म, कंफर्मेशन दिया गया कि फर्स्ट, पहला नॉवेल कोरोना वायरस का केस पाया गया है, तब से कितने दिन हो गए हैं? 106 दिन हो गए। और तब से इन 106 दिनों में देखिए क्या हुआ, India surpassed China's tally. India surpassed, past indefinite हो जाएगा यहां पे, नहीं इंडिया आगे निकल गया, सरपास कर गया, आउटडू कर गया, आउट क्लास कर गया, आउट शाइन कर गया, अर्थात इंडिया आगे निकल गया चाइना टैली, किससे? चाइना के आंकड़ों से। यानी इन 106 दिनों में जब 30 जनवरी को पहली बार लेबोरेटरी कंफर्म्ड कोरोना वायरस का केस आया था, तो तब से अब तक India surpass China tally of 84,080 38, यानी 84,038 का जो चीन का टैली था, आंकड़ा था, उससे भारत क्या हो चुका है? सरपास्ड, क्या हो चुका है? आगे निकल चुका है। ठीक है, हो गया, ओके, फुल स्टॉप हो गया। या, यहां तक हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। एस ऑन मे 15, जैसा कि 15 मई, ध्यान से देखिए बच्चों, ये डेट है आपकी ना मई 15, तो यहां ऑन लगा है। ध्यान रखिए बच्चों, केवल महीना होता है तो आप इन लेते हैं, जैसे इन में ये होगा, इन में, लेकिन जैसे डेट जुड़ गई ना, यहां देखिए डेट जुड़ गई 15, तो इसके पहले तब क्या लग गया? ऑन लग गया। ये ध्यान रखिएगा। कोई भी दिन हो बच्चों, यानी दिन का प्रहर हो, मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग, नाइट, इसके पहले नॉर्मली क्या लगाएं आप? इन लगाएं। जरूरी हो तो वहां एट का भी लगता है, इन लगाएं। कोई भी सप्ताह हो इसके पहले इन लगाएं, कोई भी मंथ हो इसके पहले इन लगाएं, कोई भी ईयर हो इसके पहले इन लगाएं, कोई भी सेंचुरी हो इसके पहले इन लगाएं, कोई भी एरा यानी शताब्दी हो, युग हो, इसके पहले इन लगाएं। लेकिन कोई भी दिन का नाम हो इसके साथ ऑन लगाएं, भले मंथ दिया हो बट ऑन लगाएं। और कोई भी अकेजन हो, आपका बर्थडे है, मैरिज एनिवर्सरी है, तो इसके पहले क्या लगाएं? ऑन लगाएं। ठीक है, कहीं पर फिक्स टाइम हो, टेन ओ क्लॉक, सिक्स ओ क्लॉक वगैरह, तो इसके पहले क्या लगाएं, एट लगाएं। चलिए छोटी छोटी चीजें समझते चलें। करें एज ऑन फिफ्ट मे फिफ्टीन, ध्यान रखिएगा अगर आप ये मई बाद में लिखते ना तो आप ऐसे लिख दीजिए फिफ्टींथ मे, लेकिन अगर आप मई को पहले लिखें बच्चों, एक मिनट बस, ओके, अगर आप मई को पहले लिखें तो ऐसा कभी मत लिखिएगा, ये, ये गलत होता है। जब आपने मंथ पहले रख दिया, मई पहले रख दिया ना आपने, तो फिर इस 15 में टी एच मत जोड़िएगा, फिफ्टींथ नहीं बोलते, मई 15 होगा। अगर आपको टी एच जोड़ना है तो आप ऐसे लिखिए, आप ये फिफ्टींथ में ऐसे हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। करें एज ऑन फिफ्टीन मे फिफ्टीन, यानी जैसा कि 15 मई को इंडिया हैड, ये हैड देखिए मेन VERB हो गई, क्यों? क्योंकि इसके आगे कोई थर्ड फॉर्म नहीं है, तो इसका मतलब तुरंत कि पास होना, इस सेंस में हम वाक्य को बनाते हैं। इंडिया हैड ओवर, ओवर मतलब से ज्यादा हो ना, over. India had over 85,500 cases, यानी 15 मई को क्या हुआ कि भारत के पास 85,500 से ओवर ज्यादा केसेस थे, एंड और द डेथ टॉल, याद हो गया होगा डेथ टॉल, और मरने वालों की संख्या स्टूड एट 2752, और मरने वालों की संख्या कहां के खड़ी हुई, अर्थात कितने तक हो गई, 2772 तक, एज अगेंस्ट 4633 इन चाइना। किसके विपरीत? चीन में मरने वालों की संख्या 4633 के विपरीत। यानी चीन में कितने लोग मरे? 4633 लोग, लेकिन इसके विपरीत हमारे यहां मरने वालों की संख्या क्या रही? 2752, यानी करीब 40% हमारे यहां कम डेथ टॉल रही, मरने वालों की संख्या चाइना से कम रही। आप इसे अपनी उपलब्धि मान सकते हैं। जबकि उनकी भी जो केसेस की संख्या चौरासी हजार अड़तीस थी, इस समय उनके यहां मरने वालों की संख्या 4633 थी और हमारे यहां मरने वालों की संख्या 2752 थी। कम से कम इस मामले में आप कह सकते हैं कि you are better than the condition of China, means your condition in India is better than the condition of China, means than that of China. Okay, let's proceed. तो 15 मई को भारत की जो पॉजिटिव केसेस थे 85,500 एंड द डेथ टॉल, मरने वालों की जो संख्या थी वो कहां तक आ गई? 2752। किसके विपरीत? चीन में मरने वालों की संख्या जो थी 4633। कब? जब दोनों की केसेस 84,038 थे। ठीक है, There are only ten other countries, मैंने बताया था ना, केवल दस अन्य देश हैं। यहां एक चीज देखें बच्चों, देयर के साथ क्या लगा? आर। क्यों लगा है? क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं? टेन अदर कंट्रीज की, ठीक है। जैसे देयर के साथ आप प्लूरल काउंटेबल NOUN लेंगे तो आपकी VERB क्या हो जाएगी? प्लूरल। लेकिन अगर आप लेंगे देयर आर अ मैन, क्या ऐसा सही होगा बच्चों? क्या ये वाक्य सही है? देयर आर अ मैन गलत है, अ मैन सिंगुलर है ना, तो यहां क्या हो जाएगा? इज हो जाएगा। लेकिन इसके विपरीत इट जो होता है वो हमेशा अपने अनुसार सिंगुलर लेता है। चलें, there are only ten other countries, यानी केवल दस और अन्य देश हैं दैट हैव. जैसे दैट के बाद आपने हैव देखा, दो चीज क्लियर कर लें बच्चों। क्या? पहला कि दैट यहां पे रिलेटिव PRONOUN है, दूसरा रिलेटिव PRONOUN निन्यानवे दशमलव नौ नौ परसेंट केवल वनली ऐसी अवस्था जिसके साथ दैट सिंगुलर होता है, अन्यथा दैट हुआ, हु हुआ, अगर ये प्लूरल के लिए आपने लगाया है ना, टेन अदर कंट्रीज हैं, प्लूरल के लिए लगाया तो इनके साथ हमेशा VERB भी क्या आएगी? प्लूरल आएगी। कोई दिक्कत? समझ रहे होंगे आप। तो there are only ten other countries that have more cases than India, यानी केवल विश्व में दस अन्य देश हैं जिनकी भारत की तुलना में मोर केसेस क्या है, अधिक मामले हैं कोरोना वायरस के, कोविड नाइनटीन के। समझ रहे होंगे आप। एट द सेम टाइम, यानी इसके साथ ही, इसके साथ साथ the toll in the US, US के पहले द लगा, याद रखेगा, the toll in the US यानी अमेरिका में जो टॉल है, याद हो गया टॉल, मरने वालों की संख्या, जो मरने वालों की संख्या अमेरिका में है, अलोन, अकेले ही, याद हो गया अलोन, देखिए NOUN के पहले है, जिसके लिए, अरे NOUN के बाद है जिसके लिए आपने लगाया। यानी इसके साथ साथ क्या हम सोचें कि the toll in the US, कि अमेरिका में मरने वालों, अकेले अमेरिका में मरने वालों की संख्या वेंट पास्ट, वेंट पास्ट, इससे बना होगा ना go past, go past means आगे निकल जाना, यानी अमेरिका में मरने वाले, अकेले अमेरिका में मरने वालों की संख्या वेंट पास्ट, अधिक हो गई, आगे निकल गई। The total number of cases, उन केसेस की पूरी संख्या से भी इन चाइना, जो केसेस कहां थे? चाइना। नहीं, चाइना में जितने केसेस नहीं हुए उस उन केसेस से ज्यादा वेंट पास, संख्या आगे बढ़ गई किनकी? अकेले अमेरिका में किनकी? मरने वालों की संख्या। समझ रहे होंगे।
वाइल जबकि द टोटल केस, जबकि अमेरिका में टोटल जो केसेस हैं, केस लोड है यहां पे, इसीलिए केस को सिंगुलर रखा गया, जो टोटल केस लोड है क्रॉस्ड 1.4 मिलियन, यानी वो 14 लाख की संख्या को क्या कर गई, क्रॉस कर गई। कहां? द यूएस में, अमेरिका में। नहीं, अमेरिका में जो केसेस हैं पॉजिटिव कह सकते हैं, वो 14 लाख को भी क्रॉस कर गए हैं, और वहां जो मरने वालों की संख्या है बच्चों, वो चाइना की जो पूरे केसेस थे उनसे भी क्या हो गए, वेंट पास्ट, मींस आगे निकल गए। ठीक है, समझ गए होंगे आप। इसमें ज्यादा वर्ड्स आपके नहीं बच्चों, समझ रहे होंगे आप। इसमें टैली याद कर लीजिएगा, NOUN के रूप में आप कह सकते हैं एक हिसाब, एक आंकड़ा, ठीक है, एक गणना, और VERB के रूप में मेल खाना और हिसाब लगाना होता है। ठीक है, और इसमें वर्ड को स्टडी याद कर लीजिएगा, निरंतर लगातार होता है स्टडी, कंटिन्यूअस जब कोई कार्य हो रहा होता है तो फिर वो स्टडी होता है। और कोई वर्ड आपका इसमें देख लें, वर्ड्स इसमें कम ही है एक्चुअली जो कठिन हो। सरपास्ड, किसी को आउट डू कर देना, आउट क्लास कर देना, आउट रन कर देना, आउट क्लास कर देना, आउट शाइन कर देना, मीन्स किसी से एक्सेल कर जाना, एक्सीड कर जाना, बेहतर हो जाना। और कोई वर्ड इसमें तो ऐसा डेथ टॉल याद हो गया, means the number of the people dead in a particular और by a particular cause. Okay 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 okay, no word, ये याद कर लीजिएगा। Go past, go past means आगे निकल जाना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये वर्ड्स आपके हैं ऑन मार्च 18, यानी अब देख रहे हैं यहां भी ना एट, भले मार्च है लेकिन इन नहीं लगा, क्यों? क्योंकि यहां पे 18 डेट दी गई थी। नहीं, 18 मार्च को क्या हुआ, व्हेन, जब, ये वर्ड्स मैं बोल दे रहा हूं शायद आपको दिक्कत हो, China reported zero fresh cases, China reported zero fresh cases, यानी 18 मार्च को क्या हुआ, जब चीन ने रिपोर्टेड, चीन ने रिपोर्ट किया, पास्ट इंडेफिनिट है यहाँ पे, क्रिया की सेकेंड फॉर्म, जब भी VERB की सेकेंड फॉर्म उसके पहले कोई भी हेल्पिंग VERB ना हो तुरंत समझ जाएं वो वहां सेकेंड फॉर्म के रूप में है, और यही सेकेंड फॉर्म थर्ड फॉर्म भी हो सकती थी अगर ये ADJECTIVE के रूप में कार्य करती। तो जब चाइना ने, चीन ने रिपोर्ट किया, बताया जीरो फ्रेश केसेस, कि अब उसके यहां बिल्कुल भी नए केसेस नहीं आ रहे हैं, और ऐसा उसने कब बताया, ऑन मार्च 18 को। ठीक है, तो इंडिया उस समय सोचेगा, उस समय India had just 162 cases, India के पास थे, देखिए इसके पास कोई VERB नहीं ना, तो India had just, just means ठीक, यानी इंडिया के पास केवल कह सकते हैं, जस्ट केवल के रूप में ले सकते हैं, केवल एक सौ बासठ मामले थे, एंड और 3 डेथ्स, और मरने वालों की संख्या कितनी थी, केवल 3 लोगों की मौत हुई थी। अभी कितनी हो चुकी है, 2700 को भी हम क्रॉस कर चुके हैं। ठीक है, Despite the country being under lockdown since almost end March, समझ रहे होंगे डिस्पाइट यानी इसके बावजूद, किसके बावजूद कि द कंट्री, हमारा जो देश है, बीइंग यानी हैज बीन अंडर लॉकडाउन, यानी वो अंडर लॉकडाउन रहा है since almost, since almost means लगभग, सिंस ऑलमोस्ट एंड मार्च, यानी कब से, मार्च अंतिम से, याद रखिए 25 मार्च से आपके यहाँ लागू किया गया था, इस पर्टिकुलरली कह सकते हैं 25 मार्च से। तो एंड मार्च से हमारा देश किसमें रहा है, बीइंग अंडर लॉकडाउन, लॉकडाउन में रहा है। तब से यानी जब से ऐसा हुआ तब से इसके बावजूद the number of fresh cases, हमारे यहाँ नए मामलों की जो संख्या है, एंड डेथ्स, और मरने वालों की जो संख्या है, है ना, ये SUBJECT है यहाँ पे बच्चों द नंबर, वो मरने वालों की संख्या जो है रिपोर्टेड ईच डे, जो प्रतिदिन क्या की जा रही है, रिपोर्ट की जा रही है। यहां मेन VERB नहीं बच्चों, ये ADJECTIVE के रूप में है, जो प्रतिदिन रिपोर्ट की जा रही है उन फ्रेश केसेस और मरने वालों की जो संख्या है उस नंबर के हिसाब से देखिए बच्चों हैज है, है सिंगुलर, वो मरने वालों की संख्या हैज कंटिन्यूड टू राइज, वो संख्या निरंतर टू राइज क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है, स्टीडली, कैसे, स्थिरतापूर्वक, लगातार, यानी निरंतर वो संख्या क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है। कौन सी संख्या बच्चों, फ्रेश केसेस के, नए नए मामले आते जा रहे हैं, एंड डेथ्स, और क्या होती जा रही है, मौतें होती जा रही हैं। ठीक है, कब से, जब से एंड मार्च में हमारे यहां क्या हुआ है, लॉकडाउन हुआ है, समझ रहे होंगे। ऑन एवरेज, जैसे ही बच्चों ये डैश देकर कुछ लिखा जाए ना, तुरंत समझ जाए कि इसके पहले जो शब्द थे उन्हीं के बारे में और अधिक बताया जा रहा है, इसे केस इन अपोजिशन कहते हैं। ठीक है, तो ऑन एवरेज यानी अगर हम औसतन देखें तो ओवर 3600 केसेस, यानी ओवर मीन्स अब याद हो गया से ज्यादा, यानी करीब छत्तीस सौ केसेस से ज्यादा हैव बीन रिपोर्टेड, क्या किए गए हैं, रिपोर्ट किए गए हैं डेली, प्रतिदिन, सिंस मई 8, कब से, 8 मई से, यानी 8 मई से प्रतिदिन जो रिपोर्ट किए जा रहे हैं केसेस, वो केसेस कितने हैं, 3600 पर डे। कैसे, ऑन एवरेज, औसतन। नहीं, 8 मई के बाद आपके यहाँ हजार, डेढ़ हजार, आठ सौ, छह सौ, पांच सौ नहीं बढ़ रहे हैं बच्चों, प्रतिदिन के हिसाब से एवरेज अगर निकालें तो 3600 यानी 3600 केसेस प्रतिदिन आपके देश में बढ़ रहे हैं। बहुत बड़ी संख्या है ये।
दिस इज, लेखक भी कह रहा है this is of serious concern, this is the negative approach बच्चों, ठीक है। लेखक कह रहा है this is of serious concern, यहाँ कंसर्न NOUN है, कंसर्न में चिंता, तो सीरियस क्या हो जाएगा? वैसे कहीं आई ओ यू एस देखें तुरंत कह दें ADJECTIVE है। This is of serious concern, ये याद कर लें बच्चों, इसके हिंदी होती है यह गंभीर चिंता की बात है, यानी बड़ी चिंता की बात है। एज, जैसा कि contrary to the advice of W H O, जैसा कि डब्ल्यू एच ओ की एडवाइस के विपरीत हुआ, क्या कि India has not fully utilised, कि भारत ने फुली यूटिलाइज्ड, यूटिलाइज्ड याद हो गया कल आपको परसों, मीन्स उपयोग में ले आना, यानी डब्ल्यू एच ओ की एडवाइस के बावजूद, उसके विपरीत भारत ने हैज not fully utilised, भारत ने पूरी तरह से उपयोग नहीं किया है किसका, द प्रीसियस लॉकडाउन, किससे इसका, उस कीमती बहुमूल्य लॉकडाउन का पीरियड, यानी उस समय का, to increase many fold the number of test, किस चीज के लिए उपयोग नहीं किया है, टू इंक्रीज, बढ़ाने के लिए उस, उस कीमती समय का भारत ने उपयोग नहीं किया, क्या बढ़ाने का, मेनी फोल्ड, कई गुना, क्या कई गुना बढ़ाने के लिए, द नंबर ऑफ टेस्ट, अर्थात टेस्ट की संख्या। यानी डब्ल्यू एच ओ ने क्या कहा था कि भारत को अपने यहां टेस्ट की जो संख्या है वो बढ़ानी चाहिए, लेकिन उसकी सलाह के, है ना यहां पे एक मिनट बच्चों बस, उसकी सलाह के कॉन्ट्ररी, उसके विपरीत, है ना एडवाइस ऑफ डब्ल्यू एच ओ, उसकी सलाह के विपरीत भारत ने क्या नहीं किया है, India has not fully utilised the precious lockdown period, यानी भारत ने इस बहुमूल्य कीमती समय का उपयोग नहीं किया है to increase many fold the number of test, किस चीज को बढ़ाने में, केसेस के टेस्ट को बढ़ाने में, यानी जो केसेस आ रहे हैं उन पे टेस्ट नहीं किए जा रहे बच्चों, कैरिड आउट डेली, वो टेस्ट कैरिड आउट डेली जो टेस्ट प्रतिदिन किए जा रहे हैं, वाइल जब, कब, सिमल्टेनियसली ट्रेसिंग, जब साथ साथ क्या किया जा रहा है, ट्रेसिंग यानी पता लगाया जा रहा है, आइसोलेटिंग पता लगने के बाद उन्हें आइसोलेट किया जा रहा है, अलग थलग किया जा रहा है, एंड ट्रीटिंग और उनका उपचार किया जा रहा है, किनका, कोविड नाइनटीन पेशेंट्स यानी कोरोना वायरस के पेशेंट्स। समझिए आसान बच्चों, यानी कोविड नाइनटीन के जो पेशेंट्स हैं उनको ट्रीट किया जा रहा है, कब, जब उनको आइसोलेट किया जा रहा है। आइसोलेट कब किया जा रहा है, जब उनको ट्रेस किया जा रहा है, अर्थात पता चल जा रहा है कि इनके अंदर वायरस के अंश हैं। तो जब ये साथ साथ चीजें चल रही हैं उस दौरान भारत में टेस्ट की जो संख्या है बच्चों, नंबर है, वो कई गुना क्या नहीं की जा रही है, बढ़ाई नहीं जा रही है। जबकि W H O, W H O ने ये एडवाइस दिया था कि वो संख्या, टेस्ट की संख्या क्या की जानी चाहिए, बढ़ाई जानी चाहिए, ठीक है।
चलिए बच्चों वर्ड्स देख लें, यहाँ भी आपके पास नॉर्मल वर्ड्स ही हैं, देख लें। यहाँ जो वर्ड्स आपके पास होंगे कोई कॉन्ट्ररी समझते होंगे के विपरीत, और कोई वर्ड इसमें नॉर्मल वर्ड्स थे बच्चों, स्टेडली समझ गए होंगे, निरंतर रूप से, ऑन एवरेज औसतन, आप सीरियस कंसर्न गंभीर चिंता का विषय, कॉन्ट्री याद हो गया, डब्ल्यू एच ओ समझते ही आप हैं, यूटिलाइज्ड याद हो गया, उपयोग में ले आना, प्रीसियस जो चीज बहुत एक्सपेंसिव हो, वैल्यूएबल हो, इनवैल्यूएबल हो, कीमती, इंक्रीज किसी चीज को बढ़ाना, मैनी फोल्ड कई गुना, मैनी फोल्ड कई गुना, टू फोल्ड दो गुना, थ्री फोल्ड तीन गुना, फोर फोल्ड चार गुना, ऐसे होता है। कैरी आउट किसी चीज का पालन करना या किसी कार्य को संपन्न करना, कैरी आउट मीन्स कोई कार्य पूरा करना। सिमल्टेनियसली याद हो गया, साथ साथ। ट्रेस पता लगाना, किसी चीज के अंदर कोई रोग है कि नहीं, लक्षण है कि नहीं, उसे ट्रेस किया जाता है। आइसोलेट याद हो गया, ट्रीट याद हो गया, पेशेंट्स तो हम लोग बनना नहीं चाहेंगे। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। दैट ये चीज इवन ड्यूरिंग द लॉकडाउन, किसके दौरान? लॉकडाउन के दौरान, नहीं लॉकडाउन के दौरान भी इंडिया हैज विटनेस्ड, भारत साक्षी रहा है, यानी भारत ने देखा है क्या? द शॉर्टेस्ट टाइम, सबसे कम समय। यानी लॉकडाउन के दौरान भी भारत ने देखा है कि द शॉर्टेस्ट टाइम, कि सबसे कम समय लगा। कितना कम समय बच्चों? ऑफ थर्टीन डेज, तेरह दिनों। भारत ने सबसे कम दिनों का समय, तेरह दिनों का सबसे कम समय देखा, किस लिए? फॉर केसेस टू डबल, कि केसेस क्या होते गए? डबल होते गए। यानी भारत ने देखा कि तेरह दिनों में ही इसके यहां केसेस क्या होते रहे? डबल, दोगुने होते रहे, कंपेयर्ड विद फोर्टीन अदर कंट्रीज। किसकी तुलना में? अगर हम चौदह अन्य देशों से तुलना करें, यानी चौदह अन्य देशों की तुलना में भारत में केसेस डबल हो गए, और ये डबल सबसे कम समय में हुए। कितने दिनों में? केवल तेरह दिनों में हो गए। कह रहे हैं हो गया कंट्रीज दैट, ये दैट किसके लिए बच्चों? कंट्रीज के लिए है ना। क्यों? क्योंकि देखिए दैट के बाद हैव लगा है, यानी वो देश that have the most cases, यहां मोस्ट क्या हो जाएगा? ADJECTIVE. क्यों? क्योंकि केसेस क्या है? NOUN, तो द क्या हो जाएगा? मॉडिफायर या आर्टिकल। यानी जिन देशों के पास द मोस्ट केसेस, सबसे अधिक केसेस थे रिपोर्टेड, जिन केसेस की रिपोर्ट की गई थी। और ये पता है इस बच्चों कहां से चला था? सोच सकते हैं आप, इज यहां से चला था, दैट से। कैसे आप प्रमाणित कर सकते हैं, कैसे आप इससे इसका प्रूफ दे सकते हैं बच्चों, कैसे देखें। देखें दैट शुरू हुआ, लेकिन इसके बाद even during the lockdown India, ये तो इंडिया के लिए है ना, India has witnessed the shortest time of 13 days for cases to double compared with इतने, अभी VERB नहीं आई है, कंट्रीज दैट हैव, ये दैट हैव दैट कंट्रीज के लिए था तो दैट के लिए हैव है, that have the most cases reported, और ये इज दैट से है। यानी ये सारी चीजें, कौन सी सारी चीजें कि लॉकडाउन के दौरान भी भारत ने देखा कि सबसे कम समय 13 दिनों में यहां पर केसेस क्या होते रहे, डबल होते रहे। किसकी तुलना में? 14 अन्य देशों की तुलना में केसेस हमारे यहां ज्यादा हुए। कौन से 14 देश? That have the most cases reported, जिन देशों में सबसे अधिक केसेस की रिपोर्ट आई। अब यहां जोड़ें दैट इज, यानी ये चीज है क्या, टेस्टिमनी, प्रमाण, साक्ष्य, यानी ये चीज प्रमाण है to the wide spread of the virus, समझ रहे होंगे, to the wide spread of the virus, कि ये वायरस हमारे यहां क्या हो चुका है, बहुत वाइड स्प्रेड फैल चुका है। दैट इज टेस्टिमनी, यही इसका क्या है, प्रमाण है। कौन सा प्रमाण? कि 13 दिनों में ही हमारे यहां केसेस क्या होने लगे, डबल होने लगे, मीन्स दो गुने होने लगे। और ये 14 अन्य देशों की तुलना में क्या है हमारे यहां, खराब अवस्था है बच्चों। करें अ रीजन, ये रीजन क्या हो गया बच्चों, NOUN, तो इसके पहले ए क्या हो गया, आर्टिकल या डिटर्मिनर। और रीजन, और रीजन के साथ देखिए क्या लगा है बच्चों, फॉर, याद कर लीजिएगा। और रीजन फॉर दिस, यानी इस चीज का कारण, एक कारण, एक कारण कुड बी, समझ सकते हैं, हो सकता है, यहां कुड मॉडल है तो बी क्या है, मेन VERB. एक कारण हो सकता है दैट की केसेस इन अदर कंट्रीज, कि दूसरे देशों में जो केसेस हैं, मामले हैं, barring Russia and Brazil. Barring means होता है बच्चों ये, बारिंग मींस एक्सेप्ट या एक्सक्लूडिंग, को छोड़कर, के बिना, ये सेंस होता है, ठीक है। फिर से देखें, जैसे आप कहीं कंसीडरिंग पढ़ते हैं, पेंडिंग पढ़ते हैं, रिगार्डिंग पढ़ते हैं, वैसे ही बारिंग भी एक प्रीपोजिशन होता है जिसके मीन्स होता है को छोड़कर, के बिना। देखें आप देखें यहां से, हाँ, और रीजन फॉर दिस यानी इसका कारण कुड बी हो सकता है क्या, दैट की, अगर आप बच्चों कहें सर कुड तो पास्ट में होता है और आप बोले हो सकता है, तो बच्चों आप जाने कुड प्रेजेंट में भी यूज कर सकते हैं संभावना के लिए, ठीक है, यहाँ क्षमता की बात नहीं, संभावना की बात है, तो प्रेजेंट में भी यूज करते हैं। यानी reason for this could be, यानी इसका कारण एक हो सकता है दैट की, कौन सा कारण बच्चों, कि हमारे यहाँ केसेस डबल हो जा रहे हैं 13 दिनों में, वो एक कारण हो सकता है दैट की केसेस इन अदर कंट्रीज, यानी अन्य देशों में जो केसेस हैं, बारिंग रसा एंड ब्राजील, यानी रूस और ब्राजील को छोड़कर, यानी रूस और ब्राजील को छोड़कर अन्य देशों में जो केसेस हैं, हैव, है ना, यहाँ कंट्रीज था ना इसलिए हैव, अन्य देशों में जो केसेस हैं, बल्कि यहाँ केस कंट्रीज से बेहतर बच्चों इनके पहले ये है केसेस, ये SUBJECT है आपका रियल SUBJECT. तो वो कारण हो सकता है कि अन्य देशों में जो केसेस हैं हैव ऑलरेडी पीक्ड, वो केसेस पहले से ही बहुत ज्यादा शिखर पे जा चुके हैं, बहुत अधिक हो चुके हैं। आर, या फिर क्या कारण हो सकता है कि वो केसेस आर, ये आर किसके लिए है, केसेस आर, वो केसेस आर अबाउट टू, या वो शिखर पर पहुँचने वाले हैं। अबाउट टू समझते हैं ना, he is about to start, वो स्टार्ट करने वाला है। अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्यवश, अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्यवश, अगर कोई कहे भाग्यवश तो उसके लिए क्या याद कर लें बच्चों, इवेंचुअली। क्या होता है इवेंचुअली मींस भाग्यवश, नहीं लोग कहते हैं भाग्यवश वह बच गया, तो इवेंचुअली ही एस्केप्ड, ये होता है। तो अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्यवश, even as the number of cases has, has किसके लिए बच्चों याद कर लीजिएगा, द नंबर जो हमेशा सिंगुलर लेता है, याद करिए अ नंबर प्लूरल लेता है और द नंबर सिंगुलर लेता है। दुर्भाग्यवश इवन एज, यानी ये सही है कि the number of cases has crossed 94,700, नहीं सही है कि हमारे यहाँ केसेस चौरानवे हजार सात सौ से क्रॉस्ड ज्यादा हो चुके हैं, फिर भी India is yet to begin, Bharat को अभी भी शुरू करना है इन्वेस्टिगेटिंग, क्या जाँच करना, भारत को अभी भी जाँच करना शुरू करना है। कौन सी, किस चीज की जाँच, कम्युनिटी ट्रांसमिशन, कि हमारे यहाँ कम्युनिटी ट्रांसमिशन हो रहा है कि नहीं, यानी कम्युनिटी में ट्रांसमिशन हो रहा है कि नहीं, अर्थात सामुदायिक रूप से इसका हस्तांतरण हो रहा है कि नहीं, इस चीज का India is yet to begin investigating, Bharat को अभी भी क्या करना है, इसकी जाँच पड़ताल करनी है। याद रखिएगा बच्चों, ये जो बिगिन होता है ना, जो स्टार्ट होता है, इसके साथ आप इन्फिनेटिव भी ले सकते हैं और जीरंड भी ले सकते हैं। मतलब जैसे ही स्टार्टेड गोइंग, उसने जाना शुरू कर दिया, ही स्टार्टेड डांसिंग, उसने नाचना शुरू कर दिया, या he started to go, he started to dance, दोनों कर सकते हैं आप। तो यहाँ I N G देखिए लगा है, ये to begin investigating I N G.
भारत को अभी भी शुरू करना है क्या? इन्वेस्टिगेटिंग, जांच करना, किस चीज की? कम्युनिटी ट्रांसमिशन की। डिस्पाइट, किस चीज के बिना? Despite the strongly suggestive findings, इस चीज के बावजूद, किस चीज के बावजूद कि स्ट्रांगली सजेस्टिव फाइंडिंग्स, फाइंडिंग्स याद है, निष्कर्ष, परिणाम, क्या हमारे यहां स्ट्रांगली बहुत मजबूती पूर्वक सजेस्टिव फाइंडिंग्स हैं, यानी हमें कहीं न कहीं ऐसे निष्कर्ष हैं जो ये सजेस्ट कर रहे हैं कि हमारे यहां कम्युनिटी ट्रांसमिशन हो रहा है। इसके बावजूद हम अभी इन्वेस्टिगेट नहीं शुरू कर पाए हैं कि क्या वास्तव में कम्युनिटी ट्रांसमिशन हो रहा है, जबकि वास्तव में इस तरह के सजेशंस हैं कि हमारे यहाँ इस तरह फाइंडिंग्स यानी परिणाम हैं कि हमारे यहाँ कम्युनिटी ट्रांसमिशन हो रहा है। ध्यान देखिए बच्चों, फाइंडिंग्स क्या है? NOUN, तो सजेस्टिव आई वी ई क्या हो जाएगा? ADJECTIVE, तो strongly, strong plus L Y क्या हो जाएगा? एडवर्ब, तो द क्या हो जाएगा? डिटर्मिनर हो जाएगा। ठीक है, देखें तो यहां से आप फिर से देख लें बच्चों, मैं चाहूं तो मैं बच्चों आगे बढ़ सकता हूं, लेकिन मैं चाहता हूं आप समझ लें, इसलिए थोड़ा सा टाइम आप देते। देखें, भारत को अभी भी शुरू करना है इन्वेस्टिगेटिंग कम्युनिटी ट्रांसमिशन, यानी देखना है कि कम्युनिटी ट्रांसमिशन हो रहा है कि नहीं, despite the strongly suggestive findings, इसके बावजूद कि हमारे पास इस तरीके के कहीं कहीं सजेशंस हैं, निष्कर्ष हैं कि कम्युनिटी ट्रांसमिशन हो रहा है। कैसे? ऑफ सेंटिनल सर्विलांस, यानी जो हमारी चौकसी करने वाले, निगरानी करने वाले सर्व-, सर्विलांस हैं, इनके द्वारा जो निष्कर्ष निकल रहे हैं, कहीं न कहीं ये बता रहे हैं कि हमारे यहाँ कम्युनिटी ट्रांसमिशन थोड़ा बहुत हो रहा है। और ये सेंटिनल सर्विलांस कहाँ है बच्चों? एमंग दोज, उन लोगों के बीच हैं हॉस्पिटलाइज्ड, समझिएगा हु आर हॉस्पिटलाइज्ड, जो हॉस्पिटल में है for severe acute respiratory infection, जिनके यानी जो लोग सीवियर बहुत सख्त, अक्यूट तीव्र रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस से ग्रस्त हैं, यानी जिनके श्वसन क्रिया से संबंधित इन्फेक्शन संक्रमण है, ऐसे लोगों के बीच जो सेंटिनल सर्विलांस है, यानी जो निगरानी कर रहा है, उसकी जो फाइंडिंग्स हैं, निष्कर्ष हैं, उससे कहीं कहीं स्ट्रांगली सजेस्टिव, यानी यह हमें एक मजबूत संदेश जा रहा है कि हमारे यहाँ कम्युनिटी ट्रांसमिशन हो रहा है, फिर भी इंडिया को अभी इस चीज का क्या करना है, इन्वेस्टिगेट करना है, पता लगाना है। ठीक है, इसमें भी कम वर्ड्स हैं जो आप न जानते हो, विटनेस आप जानते हैं, गवाह होना, साक्षी होना, देखना। और कोई वर्ड आप जो न जानते हो बच्चों, ये वर्ड्स तैयार कर लें। टेस्टिमनी, किसी चीज का प्रूफ, जो एविडेंस होता है, प्रमाण होता है, वो टेस्टिमनी होता है। और कोई बारिंग, एक्सेप्ट, एक्सक्लूडिंग को छोड़ करके, विदाउट कह सकते हैं आप।
अनफॉर्चुनेटली आप जानते हैं बच्चों द नंबर कहीं भी हो हमेशा VERB को क्या लें, सिंगुलर यूज करें। येट टू अभी भी, जब भी is am are was were के बाद येट आप देखें तो तुरंत समझ जाएँ अभी भी इसका अर्थ होता है। कम्युनिटी ट्रांसफर समझते हैं, सामुदायिक हस्तांतरण। ओके, रेस्पिरेटरी आपको याद हो गया, श्वसन से संबंधित, इन्फेक्शन संक्रमण, सर्विलांस याद हो गया, निगरानी, सेंटिनल मीन्स कोई चौकस, मतलब चौकसी, कोई निगरानी, इसके मीन्स वही होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, और ये नेक्स्ट पैसेज हमारे पास गिवन, जैसे गिवन देखें तुरंत समझ जाएँ, गिवन मीन्स ध्यान में रखते हुए, given the high rate of asymptomatic transmission, यानी इस चीज को ध्यान में रखते हुए, किस चीज को, कि हमारे यहाँ हाई रेट है, बहुत ऊँची दर है ऑफ असिम्प्टोमेटिक ट्रांसमिशन, यानी ऐसे ट्रांसमिशन के, ऐसे हस्तांतरण की जिसमें असिम्प्टोमेटिक है, जो ट्रांसमिशन असिम्प्टोमेटिक है, अर्थात जिसमें लक्षणों का क्या नहीं चल रहा है, अ विदाउट, यानी उसका पता नहीं चल रहा है, ऐसे ट्रांसमिशन की जो रेट है बच्चों वो हमारे यहाँ क्या है, बहुत हाई है। इस चीज को ध्यान में रखते हुए high viral resurgence is inevitable, यानी हाई वायरल रिसर्जेंस यानी बहुत अधिक वायरल यानी वायरसेस से संबंधित रिसर्जेंस, हमारे यहाँ पुनः ऐसे केसेस बहुत अधिक आ जाएँगे और इज इनएविटेबल, और ये चीज क्या है, बिल्कुल निश्चित है। कब? When the lockdown is lifted, जब ये लॉकडाउन क्या किया जाएगा, लिफ्टेड, हटाया जाएगा। आप कहेंगे बच्चों कि सर हटाया जाएगा है तो आपने इज क्यों लिया है, क्योंकि आपने यहाँ व्हेन लिया है, तो व्हेन वाली क्लास को नॉर्मली प्रेजेंट में रखते हैं, न कि फ्यूचर में रखते हैं, ठीक है। यानी इस चीज को ध्यान में रखते हुए कि हमारे यहाँ असिम्प्टोमेटिक केसेस की संख्या बहुत ज्यादा है, इसलिए इस चीज को ध्यान रखते हुए हम ध्यान याद रखें कि हाई वायरल रिसर्जेंस होगा, बहुत अधिक क्या होगा, फिर से केसेस नए आएँगे, और ये चीज इनएविटेबल है, निश्चित है। When the lockdown is lifted, कब? जब लॉकडाउन को हटा लिया जाएगा। विद ओवर 11,200 केस, यानी 11,200 केसेस के साथ, यानी उससे ज्यादा कह सकते हैं ना, यानी 11,200 ज्यादा केसेस के साथ Tamil Nadu has the second highest number. समझ रहे होंगे, तमिलनाडु का दूसरा सबसे बड़ी संख्या है ऑफ केसेस, मामलों के, समझ सकते हैं, अर्थात तमिलनाडु में सबसे अधिक जो केसेस हैं उनमें तमिलनाडु दूसरे नंबर पर है। तो पहले नंबर पे कौन है? नेक्स्ट टू महाराष्ट्र, यानी महाराष्ट्र के बाद। आप कहेंगे सर नेक्स्ट टू कैसे बाद हो जाएगा, क्योंकि जैसे नेक्स्ट टू वो हमारे बगल में बैठा है, यानी मेरे बाद ही तो हुआ वो। हम कहते हैं ना doctors are next to God, यानी डॉक्टर्स भगवान के बाद उन्हीं का स्थान होता है।
तो 11,200 से अधिक केसेस के साथ तमिलनाडु कौन से नंबर पे है बच्चों? केसेस के मामले में दूसरे नंबर पे है। पहले नंबर पे कौन है? महाराष्ट्र। और उसके बारे में बताया गया ओवर थर्टी थाउजेंड, थर्टी थ्री थाउजेंड, जहां पे तैंतीस हजार केसेस वहां पे कोरोना वायरस संक्रमित लोगों के हो चुके हैं बच्चों। बट लेकिन with over four thousand test पर मिलियन, मिलियन समझते हैं ना, टेन लाख, यानी दस लाख लोगों पर कितने टेस्ट हो रहे हैं? चार हजार। इन चार हजार टेस्ट के साथ Tamil Nadu is testing, Tamil Nadu test कर रहा है नियरली टू टाइम्स, लगभग दो गुना ज्यादा, मोर है ना, दो गुना ज्यादा देन महाराष्ट्र। किसकी अपेक्षा? महाराष्ट्र की अपेक्षा। एक चीज ध्यान रखिएगा बच्चों, कभी भी अगर आप two times, three times, four times का प्रयोग करिएगा तो इसके साथ ग्रामर यानी कंपटीशन के ग्रामर में आप क्या लीजिएगा? पॉजिटिव डिग्री लीजिएगा, न कि कंपेरेटिव डिग्री जैसा कि यहां लिया गया। ये कंपटीशन लेवल पे वाक्य क्या होना चाहिए? ऐसे होना चाहिए था, Tamil Nadu is testing nearly two times as much as Maharashtra, ये होना चाहिए था, ठीक है। चलिए, तो महाराष्ट्र से मतलब दो गुना ज्यादा टेस्ट कर रहा है कौन? कौन कर रहा है? तमिलनाडु। कितना? दस लाख लोगों पर उसके टेस्ट कितने हैं? चार हजार हो रहे हैं। It is not the states, यानी ये स्टेट्स नहीं, राज्य नहीं है, दैट, ये दैट किसके लिए? स्टेट्स के लिए। दैट रिपोर्ट, ये राज्य नहीं है, दैट रिपोर्ट मोर केसेस, यानी वो राज्य नहीं है जो अधिक केसेस की रिपोर्ट कर रहे हैं, that is a cause for concern, जो कि चिंता की बात है। देखिए कितनी अच्छी लाइन है, समझिएगा बच्चों, फिर से देखें आप, कह रहे हैं it is not the states, देखिए यहां द स्टेट्स प्लूरल है बच्चों, है ना, लेकिन फिर भी देखिए इट इज क्या लगा, इट के साथ इज, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता इट के साथ क्या है, इट हमेशा सिंगुलर ही रहता है, इज या वाज या हैज के साथ ही रहता है। तो it is not the states, ये राज्य नहीं है दैट रिपोर्ट मोर केसेस, जो अधिक केसेस की रिपोर्ट कर रहे हैं, that is a cause for concern, जो कि चिंता की बात है। यानी ये राज्यों का अधिक केसेस का रिपोर्ट करना हमारी चिंता की बात नहीं है, बट बल्कि दोज, वो राज्य हमारी चिंता की बात हैं दैट हैव रिपोर्टेड फ्यूअर, जिन्होंने ज्यादा केस किया वो राज्य हमारी चिंता का विषय नहीं है। हमारी चिंता का विषय दोज, वो राज्य हैं दैट हैव रिपोर्टेड फ्यूअर, जिन्होंने रिपोर्ट किया है फ्यूअर, कि उनके यहां केसेस की संख्या फ्यूअर और कम है। आप समझते हैं बच्चों, फ्यू मीन्स कम, तो फ्यूअर और कम, और फ्यूएस्ट सबसे कम, ठीक है। ऐसे लिटिल का भी आपको याद होगा, लिटिल कम, लेस और कम, और लीस्ट सबसे कम होता है ना। चलिए, तो कितना बढ़िया लाइन थी कि वो राज्य हमारी चिंता का विषय नहीं है, दैट रिपोर्ट मोर केसेस, जो हमें ये बता रहे हैं कि उनके यहाँ ज्यादा केसेस हैं, हमारी चिंता का विषय कौन है बच्चों? दोज, वो राज्य हैं दैट हैव रिपोर्टेड फीवर, जो ये बता रहे हैं कि उनके यहाँ कम केसेस आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि एक्टिव केस फाइंडिंग, यानी जो एक्टिव केस है उसकी जो फाइंडिंग है, उसके बारे में जो पता लगाने का कार्य है, and testing of most people, और अधिकतर लोगों की जो टेस्टिंग है विद कौन से लोग, विद और ट्रेवल हिस्ट्री, जिन्होंने क्या किया है, यात्रा का जिनका इतिहास रहा है, अर्ली पहले, ड्यूरिंग द लॉकडाउन, कब? लॉकडाउन के दौरान, नहीं लॉकडाउन के दौरान जिन लोगों का यात्रा का इतिहास रहा है, ऐसे अधिकतर लोगों की टेस्टिंग और एक्टिव केस का पाना कुड बी वन रीजन, एक कारण हो सकता है कि वाई, कि क्यों Karnataka has reported fewer cases, कि कर्नाटक में क्यों कम मामले आए। यानी क्यों कम मामले आए? क्योंकि आपके यहां अधिक मामले कब आएंगे बच्चों? जब आप उनका टेस्ट करेंगे। जब आप उनका टेस्ट ही नहीं करेंगे तो आप ये तो दिखा ही सकते हैं ना कि आपके यहां मामले बहुत कम हैं, लेकिन इसका नुकसान बहुत अधिक होगा। यू कैन अंडरस्टैंड. चलिए बच्चों, क्या कोई ऐसा वर्ड है जो आप नहीं समझ पाए इसमें? देख लेते हैं। गिवन याद कर लीजिएगा, EDITORIAL में कभी भी गिवन लिखा हो और उसके बाद पूरी क्लास शुरू हो, तुरंत समझ जाएं को ध्यान में रखते हुए ये चीज होता है। असिम्प्टोमेटिक विदाउट सिम्टम, अर्थात जिसके अंदर कोई सिम्टम ना हो वो। ट्रांसमिशन मीन्स एक, एक जगह से या एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जाना, मीन्स ट्रांसमिट करना। वायरल, वायरस से संबंधित। रिसर्जेंस, किसी चीज का पुनर्जीवित होना, पुनः अस्तित्व में आ जाना। इनएविटेबल, अनअवॉइडेबल। नेक्स्ट देखिए वर्ड्स रिपीट होते रहते हैं, इसलिए मैं कहता हूं ना वर्ड्स पढ़ते रहेंगे आप रेगुलरली EDITORIAL में, याद हो जाएगा। आप कहेंगे अरे सर ये तो मेरे लिए बिल्कुल आसान है मेरे लिए। कब? If you are regular. Lifted हो गया, लिफ्टेड समझते हैं, लिफ्ट की थर्ड फॉर्म यहां पे है, उठा लिया जाना, हटा लिया जाना। और कोई वर्ड बच्चों जो आप नहीं समझ पाए हो? बिल्कुल इजी। कंसर्न याद हो गया होगा, चिंता। फ्यूअर और कम। फाइंडिंग निष्कर्ष, प्राप्त होने का कार्य। टेस्टिंग समझते हैं आप।
ओके ओके ओके, बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ते हैं तो फिर, और ये हमारे पास लास्ट शायद हो, हाँ लास्ट हो गए। सिमिलरली, ठीक इसी प्रकार से जब भी कोई ऐसा सिमिलरली, फॉर्चुनेटली, इवेंचुअली वाक्य के आरंभ में ही आ जाए बच्चों ना, तो पूरे सेंटेंस को क्या करता है, मॉडिफाई करता है। इसी प्रकार से सर्विलांस यानी जो चौकसी है, निगरानी है, जो वॉच ओवर करने का कार्य है, सुपरविजन जो हमारा है, जो सर्विलांस है, एंड केस फाइंडिंग, और जो केसों का, केसों की प्राप्ति है, उनके बारे में पता चलना है। ऑफ दोज, किनका पता चलना, उन लोगों के बारे में पता चलना with a travel history early, जिनका पहले का क्या रहा है, यात्रा करने का इतिहास रहा है। ऑन हैव बीन, ये हैव बीन किसके लिए बच्चों, surveillance and case finding of those, plural है ना, सर्विलांस एंड केस फाइंडिंग, इसलिए हैव बीन, नहीं ऐसे लोगों का जो सर्विलांस है, निगरानी है, और ऐसे लोगों जो केस फाइंडिंग है, हैव बीन गुड, वो अच्छी रही है इन आंध्र प्रदेश, कहां, आंध्र प्रदेश में। And could be a reason, और यही इसका एक कारण हो सकता है why it, it means Andhra Pradesh, कि आखिर क्यों it has reported fewer than 2400 cases, कि आखिर क्यों यहां पर 2400 से कम केसेस आए सो फार। सो फार याद हो गया ना, सो फार बच्चों, सो फार टिल नाउ, अब तक, ये ना, टिल नाउ, अब तक। करें Maharashtra, Gujarat, Madhya Pradesh and West Bengal have, कई सारे राज्य हो गए तो हैव ले लिया इन्होंने, हैव रिपोर्टेड, VERB की third form, present perfect tense, याद हो जाएगा आपको। हैव रिपोर्टेड, इन्होंने रिपोर्ट किया है हाई केस पॉजिटिविटी, कि इनके यहां जो केसेस हैं हाई केस पॉजिटिविटी, उनमें पॉजिटिव जो इन्फेक्शस पीपल हैं इनकी संख्या बहुत ज्यादा है। This could either be, either means दो में से एक, और ऐसी अवस्था में ईदर के साथ हर हाल में बच्चों आर लगा होता है, देखिए लगा है, ये देखिए ना, ईदर आर, ठीक है। चलिए फिर से देखते हैं। करें दिस यानी वेस्ट बंगाल वगैरह में, महाराष्ट्र में, गुजरात में, मध्य प्रदेश में केसेस बहुत ज्यादा पॉजिटिव पाए जा रहे हैं, तो दिस कुड ईदर बी, यानी या तो इसका कारण यह हो सकता है कि ड्यू टू गुड सर्विलांस, कि वहां पे निगरानी क्या हो, बहुत अच्छी हो, इसलिए वहां ज्यादा केसेस पाए जा रहे हो, which is unlikely, unlikely means improbable, जो संभव नहीं है बच्चों, यानी संभव नहीं है कि यह एक कारण हो सकता है कि वहां पे गुड सर्विलांस, निगरानी बहुत ज्यादा हो।
या क्या कारण हो सकता है wider spread of the virus in the community, या फिर हो सकता है कि इन राज्यों में कम्युनिटी अर्थात समुदायों में wider spread of the virus, यानी वायरस और अधिक संख्या में क्या हो गए हों, फैल गए हों। ठीक है, ये वजह हो सकती है कि इन प्रदेशों में केसेस बहुत ज्यादा पॉजिटिव पाए जा रहे हो। किन प्रदेशों में? महाराष्ट्र में, गुजरात में, मध्य प्रदेश में और वेस्ट बंगाल में। हो गया। एट लीस्ट कम से कम इन स्पेसिफिक रीजन, कम से कम कुछ विशेष क्षेत्रों में तो ऐसा हो ही रहा है कि इन प्रदेशों में केसेस पॉजिटिव बहुत ज्यादा पाए जा रहे हैं और कुछ कम्युनिटी में हो सकता है wider spread of the virus कि कुछ मतलब जो केस अरे क्षेत्र हैं, कुछ विशेष क्षेत्र हैं ना, इनमें कम्युनिटी में कहीं न कहीं वायरस क्या हो रहा है, फैल रहा है। इफ द लेटर, लेटर बच्चों आप समझते हैं, याद है आपको, देखें ये फोर है, इसी फोर से बना फार्मर और इसी से बना फर्स्ट। फोर मीन्स पहला, फार्मर दो में से पहला और फर्स्ट कई में से पहला, ये होता है। ऐसे ही ये है आपका लेट, लेटर और लेटेस्ट। लेट देर से, लेटर और देर से, लेटेस्ट सबसे देर से, यानी बिल्कुल अभी अभी हाल ही में। लेकिन लेट का एक और कंपेरेटिव होता है बच्चों, क्या? लेट, लेटर और लास्ट। लेट मीन्स जो बाद में आया, लेटर जो दो लोगों में बाद में आया, और लास्ट जो सबसे बाद यानी अंत में आया। तो लेटर का प्रयोग कहां करें? फार्मर के अगेंस्ट। फार्मर मीन्स दो में से पहला, तो लेटर मीन्स दो में से बाद वाला। चलिए मैं समय लेता हूं बच्चों और आपको मैं समझा दूं ताकि एग्जाम में भी आपके काम आ जाएगा। जैसे आप कहें Ram and Rahim are friends but I like the latter, तो इसका अर्थ समझ जाएंगे आप। But I like the latter, latter means क्या? ये जो दोनों हैं इनमें बाद वाला मीन्स कौन? रहीम। ये अगर मैं यही वाक्य ये लिखता कि ये वाक्य देखें, Ram and Rahim are friends but I like the farmer. अब ये फार्मर किसके लिए है? राम के लिए, ठीक है। यानी दो लोग हैं तो उनमें पहला वाला कौन है? पहला वाला कौन है? फार्मर, और दूसरा वाला कौन है? लेटर। और अगर दो से अधिक लोग हैं तो उनमें पहला वाला कौन होगा? फर्स्ट, और अंतिम वाला कौन होगा? लास्ट। यानी फर्स्ट और लास्ट तभी लगाएँ जब तीन या तीन से अधिक लोग हैं, और अगर दो लोग हैं तो पहले वाले के लिए फार्मर और दूसरे वाले के लिए लेटर लगाएँ। थोड़ा बहुत आपने समझा होगा, ग्रामर पढ़ेंगे और समझेंगे बच्चों आप इसे। चलिए तो, तो, तो हो गया। करें इफ द लेटर, अब आप समझें लेटर किसके लिए बच्चों? दो घटनाएँ थी ना, कौन सी घटनाएँ देखें? पहली थी कि ये इधर, हाँ, due to good surveillance which is unlikely, ये पहली घटना हो गई। और दूसरी क्या थी? Or wider spread of the virus in the community at least in the spread, ये दूसरी घटना है। तो अब कह रहे हैं if the latter be the case, यानी यदि बाद वाला मामला हो, बाद वाला कौन सा, कि कम्युनिटी में वायरस फैल रहा हो, यदि ऐसी बाद वाली घटना हो तो India can expect huge numbers to be reported. समझ रहे होंगे, तो भारत कोई अपेक्षा कर सकता है भारत कि बहुत बड़ी संख्या में केसेस की रिपोर्ट आनी है, कब? इन द कमिंग वीक्स, आने वाले कुछ सप्ताहों में। क्यों? क्योंकि नो स्टेट, कोई भी ऐसा राज्य नहीं। देखिए स्टेट बच्चों क्या है? NOUN, तो NOUN के पहले क्या लग गया? नो। यहां कभी भी आप नॉट नहीं लगा सकते हैं, NOUN के पहले आप नॉट नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि नॉट एक प्योरली एडवर्ब की तरह काम करता है। तो नो स्टेट यानी कोई भी ऐसा राज्य नहीं है इंक्लूडिंग केरला, किसको लेकर के? केरला को लेकर के, यानी केरल को लेकर के कोई भी ऐसा राज्य नहीं है कैन दस बी कंप्लासेंट, जो इन केसेस को लेकर के कंप्लासेंट हो सकता है। मींस क्या हो सकता है बच्चों? सेल्फ सेटिस्फाइड हो सकता है, मींस आत्मसंतुष्ट हो सकता है कि हमारे यहां केसेस तो बहुत कम हैं, क्योंकि केसेस का कम होना इसका मतलब है कि हो सकता है कि आप ज्यादातर टेस्ट न कर रहे हो। ठीक है, कंप्लासेंट याद हो गया, आत्मसंतुष्ट, यानी किसी भी राज्य को, केरल सहित किसी भी राज्य को क्या नहीं होना चाहिए, आत्मसंतुष्ट नहीं होना चाहिए, अर्थात ये ध्यान रखना चाहिए कि कम्युनिटी ट्रांसमिशन कहीं न कहीं चल रहा है। ठीक है, वर्ड्स देख लें जल्दी से। सर्विलांस याद हो गया, मैं जिसके द्वारा आप वॉच ओवर करते हैं, निगरानी करते हैं। फाइंडिंग प्राप्ति, उपलब्धि। और कोई वर्ड बच्चों जो आप नहीं कर पाए हो, नहीं कर पाए। सो फार याद हो गया, अब तक, till now. Positivity means positive cases. Either or या तो या, ये होता है, और नीदर नार न तो न ही।
स्पेसिफिक रीजन्स विशेष क्षेत्र, लेटर बाद वाला, फॉर्मर पहले वाला। ओके बच्चों, और लास्ट वर्ड था कंप्लासेंट मीन्स आत्मसंतुष्ट। और आप समझ रहे होंगे अब आपके पास सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट ये है। ये देखिए बच्चे, रोज मैं इतने वर्ड्स बनाता हूं आपके, लेकिन आप अगर नहीं तैयार करेंगे तो मेरी मेहनत बेकार जाएगी, इसलिए आप इन वर्ड्स को जरूर तैयार करें। आप ही के लिए मैं करता हूं बच्चों, मैं इस सेगमेंट के बिना भी चल सकता था, इतनी मेहनत इतना समय मैं बता, बत, बचा सकता था। बोलते बोलते बच्चों लगातार मुंह सूख जाता है, अंदर दर्द होता है, लेकिन ये मेहनत है बच्चों जो अपने बच्चों के लिए एक जैसे पिता करता है वैसे ही टीचर भी करते हैं। चलें, पीकिंग समझते होंगे, पीक से बना है, मीन्स समिट, जेनिथ वगैरह के सेंस में। टैली NOUN के रूप में बच्चों कोई आंकड़ा या कोई गणना, और VERB के रूप में टैली मीन्स मैच करना, मेल खाना या हिसाब लगाना मीन्स काउंट करना। एक्सटेंडेड समझ रहे होंगे, एक्सटेंड से बना है मीन्स बढ़ाया हुआ, राइज बढ़ोतरी उछाल, वरी चिंता, surpass outshine outdo excel exceed किसी से बेहतर करना बच्चों, बेहतर होना, ग्रेटर होना। डेथ टॉल याद कर लें, बहुत बार एट्रल मिलेगा, मरने वालों की संख्या। गो पास्ट आगे निकल जाना, वाइल के दौरान भी हो सकता है और जब भी हो सकता है और जबकि भी हो सकता है। स्टीडली निरंतर रूप से लगातार, कंसर्न चिंता, सब्सटैंशिव आपको याद है बच्चों, सबसे महत्वपूर्ण ये पिछले वर्ड का था आपका, इसमें जुड़ गया। कॉन्ट्ररी विपरीत, यूटिलाइज्ड यूज किया उपयोग किया, प्रीसियस इनवैल्यूएबल वैल्यूएबल एक्सपेंसिव मूल्यवान, मैनीफोल्ड कई गुना, सिमल्टेनियसली एक साथ साथ मीन्स कोइंसिडेंटली, जो चीज साथ साथ इत्तेफाक से एक साथ हो वो सिमल्टेनियसली होती है। ट्रेसिंग ट्रेस से बना किसी चीज का पता लगाना, शुरुआत होना, आरंभ होना। आइसोलेटिंग आइसोलेट से अलग हो जाने के कार्य। ट्रीटिंग ट्रीट से बना, ट्रीट मीन्स NOUN के रूप में क्या होती है बच्चों, याद है आपको, दावत, लेकिन VERB के रूप में क्या होता है बच्चों, दो होता है, एक व्यवहार करना होता है ना, दूसरा भी होता है आप जानते हैं इलाज करना, ठीक है, दोनों होता है। विटनेस मीन्स गवाह होना, साक्षी होना, किसी चीज को देखना VERB के रूप में और NOUN के रूप में गवाह या जो साक्षी हो। वाइड स्प्रेड फैला हुआ, टेस्टिमनी प्रमाण, साक्ष्य, कोई प्रूफ, कोई एविडेंस। बारिंग एक्सेप्ट एक्सक्लूडिंग को छोड़कर।
इन्वेस्टिगेटिंग समझते हैं, इन्वेस्टिगेट करने से मतलब कम्युनिटी समुदाय, ट्रांसमिशन एक से दूसरे में जाने की क्रिया, सजेस्टिव जो किसी चीज का आपको इशारा करे, उस चीज के बारे में बताए, वो सजेस्टिव होता है। फाइंडिंग्स उपलब्धियां, प्राप्ति, निष्कर्ष, परिणाम। सेंटिनल जो गार्ड होता है, मीन्स जो चौकीदार होता है, लुकआउट होता है। सर्विलांस जो सुपरविजन है, निगरानी। सीवियर कठोर, हार्ड, स्ट्रिक्ट, सख्त। अक्यूट शार्प, तेज, तीव्र। रेस्पिरेटरी रेस्पिरेशन से संबंधित, श्वसन क्रिया से संबंधित। असिम्प्टोमेटिक जिसके अंदर कोई लक्षण न हो। रिसर्जेंस फिर से जी उठना, रिन्यूअल हो जाना, किसी चीज का रिसरेक्शन हो जाना, रीबर्थ हो जाना। इनेविटेबल अनअवॉइडेबल निश्चित। फीवर और कम। सो फार टिल नाउ अब तक। पॉजिटिविटी मीन्स किसी चीज की सकारात्मकता। ईदर या तो या दो में से एक। अनलाइकली जिसकी संभावना कम हो। स्पेसिफिक विशेष और complacent self satisfied, self gratified, self conceited, ठीक है, सेल्फ प्राउड भी ले सकते हैं बच्चों आप। ये वर्ड्स जरूर तैयार करिएगा। और ये लास्ट आप जानते हैं, ये जो वर्ड्स कठिन रहे हों मैं उन्हें हिंदी में यूज करके आपको दे रहा हूं। जैसे सरपास आप नहीं याद कर पा रहे हो, कैसे बोलें, सरपास मीन्स ये होता है, ठीक है। अब देखिए कैसे लिखा मैंने, इस प्रतियोगिता में वह सबको सरपास कर सकता है, यानी वो सबको पीछे छोड़ सकता है, अर्थात इस कंपटीशन में वो सबको सबसे आगे निकल सकता है। जैसे सिमल्टेनियसली देखिए मैंने कैसे यूज किया, एक ही समय पर ये सभी घटनाएं सिमल्टेनियसली घटित हुई, अर्थात एक साथ ही क्या हुई, घटित हुई। बच्चों मैं मेहनत करता हूं, बस आप मेरी इस मेहनत को तारिए, मीन्स इसका फल लीजिए, वो फल आपकी सफलता के रूप में परिवर्तित हो सकता है, क्योंकि इंग्लिश एक ऐसा SUBJECT है जो हर जगह पल पल हर कदम पे आपके काम आएगा, ठीक है। तो शाम को मेरा शेड्यूल आप समझ गए होंगे, पाँच से साढ़े पाँच, अभी तो छोटे से छोटी छोटे वीडियोस उनके बीस पच्चीस मिनट के हैं, तो अभी पाँच बजे से आप बेसिक्स ऑफ MATHS की वीडियोस देख सकते हैं। आप अभी सात से आठ, सवा आठ के आसपास तक या आठ बजे, पौने आठ बजे तक आप SUBJECT VERB AGREEMENT पे आप मेरी EXCERCISE चल रही है वो जरूर देखें, आपके बहुत काम आएगा। और जो आप, जो आप ही पढ़ रहे हैं EDITORIAL, ये भी वहां चीजें आपकी यूटिलाइज होंगी, यूटिलाइज होंगी बच्चों, अर्थात ये चीजें नॉलेज आपका वहां उपयोग में आएगा। तो ये सारी चीजें मेरी देखते रहें, मैं बेहतर करने की कोशिश कर रहा हूं, बस आपकी सपोर्ट की क्या है आवश्यकता है, जरूरत है। जो बच्चे नए हों बस वो सब्सक्राइब करते रहें, और जो बच्चे पहले से मेरे से जुड़े हैं वो बच्चे और बेहतर और बेहतर सपोर्ट करने की कोशिश करें, ठीक है बच्चों। तो आपसे मिलते हैं हम नेक्स्ट सेगमेंट में, जहां पे मैं आपसे फिर से रूबरू होऊंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं, थैंक यू।